हेलो हाय नमस्कार, मैं पंकज सर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Magnet Brains Competition पर, जहां पर हम आपको प्रोवाइड करते हैं 100% फ्री एजुकेशन, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ में। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपके IBPS PO prelims को टारगेट करते हुए हमारा सुपर सिलेक्शन सीरीज चल रहा है, जिसका आज जो है वो डे 27 है और आज हम डिस्कस करेंगे पीवाईपी में साल 2020 का क्वेश्चन पेपर। ठीक है, तो जानेंगे कि 2020 में किस लेवल के क्वेश्चंस आए थे, किस टाइप के क्वेश्चन आए थे, किस टॉपिक की तरफ जो है एग्जामिनर का रुझान बहुत ज़्यादा था, ठीक है, क्या पेपर बैलेंस था या पेपर टफ था, इजी था, क्या डिफिकल्टी लेवल था, है ना, और इन सभी सवालों को सॉल्व करने का जो बेस्ट अप्रोच हो सकता है वो भी हम जानने की कोशिश करने वाले हैं। ठीक है, साथ ही साथ हम ये भी चेक करेंगे कि इतने दिनों से जो भी हम पढ़ रहे हैं, जो जो भी हमने सीखा है, समझा है, क्या हम उसे आ, कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, क्या हम उसका इस्तेमाल सही तरीके से कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, और उनका क्या क्या फ़ायदा हमें मिल रहा है और क्या नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। और पहला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। तो ये जो सवाल है ये आपका डेटा इंटरप्रिटेशन का सवाल है जो कि लाइन ग्राफ पर आधारित है। ठीक है, हल्का सा जो ग्राफ है वो आपको परेशान कर सकता है। ठीक है, इस पॉइंट को लेके अगर हम बात करें तो, तो मैं आपको ये जो इसकी वैल्यू है ये मैं खुद ही आपको लिख के बताऊंगा। ठीक है, बट पहले देखते हैं सवाल में क्या लिखा हुआ है। तो सवाल में लिखा हुआ है the line graph shows the number of people, boys and girls, visited five different parks and the number of girls visited out of total people visited these five parks. Read the data carefully and answer the question. तो हो क्या रहा है सर, यहां पर आपके पास में यहां पर दो लाइन ग्राफ दिखाई दे रहे होंगे। ठीक है, तो एक लाइन ग्राफ जो है वो टोटल बच्चों के बारे में बता रहा है जिसमें बॉयज और गर्ल्स हैं, और एक लाइन ग्राफ जो बता रहा है वो सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स के बारे में बता रहा है। तो वो कैसे पता चलेगा सर कि ये जो नीला वाला है ये बॉयज और गर्ल्स का डेटा है और जो पीला वाला है वो किसका डेटा है, गर्ल्स का डेटा है। तो अगर हम बात करें कि भैया यहां पर अगर ये पार्क ए है, बी है, सी है, डी है और ई है, तो इस पार्क ए में टोटल कितने बच्चे गए थे? तो यहां पर जैसे 60 और 70 के बीच में 1 2 3 4 चार लाइन है, यानी कि एक लाइन दो यूनिट की होनी चाहिए। तो 60 के बाद 62, 64, 66, 68 और फिर 70, यानी कि हर एक लाइन जो है वो दो यूनिट की हो गई। तो यहाँ पर ये किस पर है सर, ये यहाँ से सेकंड लाइन पर, यानी कि ये 64 होगा। यानी कि पार्क ए में जो टोटल बॉयज और गर्ल्स हैं वो 64 हैं, उसमें से गर्ल्स कितनी है, 30 हैं। तो 64 और 30 का डिफरेंस कितना आ जाएगा सर, 34। ये कौन होंगे सर, बॉयज होंगे। तो इस तरह से आपको क्या करना पड़ेगा कि हर एक पार्क में कितनी गर्ल्स हैं और कितने टोटल बच्चे हैं उनका डिफरेंस निकालोगे तो आपके पास में बॉयज का डेटा आ जाएगा, बॉयज का डेटा आ जाएगा। तो ये आपने को पहले से निकाल के रख लेना चाहिए। उसके बाद फिर इस पर क्या सवाल बन सकता है वो हम आगे देखेंगे, ठीक है ना। तो मैं इस डेटा को एक जगह लिख लेता हूं, इस डेटा को एक जगह लिख लेता हूं। तो मैंने यहां पर लिखा सर, यहां पर मेरे पास में, यहां पर मेरे पास में क्या डेटा दिया है ध्यान से देखो, यहां पर मेरे पास में क्या डेटा दिया है ध्यान से देखो। तो मैंने बोला सर यहां पर आपके पास में पार्क्स हैं, कितने पार्क हैं भैया, पांच पार्क हैं, है ना। तो आपने लिखा ए बी सी डी और ई। यहां पर आपके पास में टोटल बच्चे हैं, उसमें से यहां पर गर्ल्स कितनी है और बॉयज कितनी है वो अपन निकाल के रख लेते हैं। गर्ल्स हमें पता है, टोटल भी हमें पता है। तो अब हमने यहाँ पर क्या देखा सर, ए में देखा। तो ए में आपके पास में जो टोटल बच्चे हैं वो मैं आपको खुद से बता रहा हूं क्योंकि उसमें आपको दिक्कत जाएगी। तो वो 64 और 72 हो गया, 64 और 72 हो गया। उसके बाद फिर अगर बात करें तो यहाँ पर आपके पास में कितने हैं सर, 76 और 68 हो गया, 76 और 68 हो गया, 76 और 68 हो गया। और अगर हम बात करें इसमें कि लास्ट वाले में क्या है, तो लास्ट वाले में आपके पास में 54 हो गया, 54 हो गया, ठीक है सर, ठीक है। तो ये वैल्यूज आपके पास में आ गई। अगर अपन गर्ल्स की बात करें तो गर्ल्स का डेटा यहाँ पर कितना है, 30 और 32 और 48, तो यहाँ पर हो गया 30 32 48। फिर अगर बात करें अपन तो यहाँ पर कितना हो रहा है, यहाँ पर आपके पास में 44 और 36, 44 और 1 2 3 36, ठीक है ना। तो 44 और 36 ये आपके पास आ गया। तो यहाँ पर कितने बच्चे हैं किस पार्क में, उसमें गर्ल्स कितनी है, इनका डिफरेंस निकालोगे तो बॉयज आ जाएंगे। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा सर, 34 हो जाएगा, ठीक है सर। यहाँ पर कितना हो जाएगा सर, 40 हो जाएगा, ठीक है सर। यहाँ पर कितना हो जाएगा सर, 8 जोड़ेंगे तो 56 और 20 यानी कि 28 हो जाएगा। यहाँ पर कितना हो जाएगा सर, यहाँ पर 4 हो जाएगा, 2 हो जाएगा। यहाँ पर कितना हो जाएगा सर, 14 में से 6 गया तो 8 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ 18 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास में इतने बॉयज होंगे, ठीक है। अब अपने पास ये डेटा आ चुका है। अब अपन देखते हैं इसमें सवाल में क्या क्या पूछा गया, सवाल में क्या क्या पूछा गया, सवाल में क्या क्या पूछा गया है सर। देखिए, find total number of boys visited in park A B and C together. तो पार्क ए बी सी में जो नंबर ऑफ बॉयज विजिट कर रहे हैं उनका टोटल पूछ रहा है। तो ए बी सी का टोटल चाहिए आपको, ए बी सी का टोटल चाहिए भैया, कहां पर देखेंगे, यहां पर ध्यान से देखिए, ए बी और सी का टोटल चाहिए आपको। तो यहां पर 8 और 4 कितना हो जाएगा सर, 12 हो जाएगा, ठीक है सर। 40 और 30 70 और ये कितना हो जाएगा सर आपके पास में 90, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा आपके पास में कितना सर, 102। तो आपके पास में जो आंसर आना चाहिए वो कितना आना चाहिए सर, 102, ठीक है। आपके पास जो आंसर आना चाहिए वो कितना आना चाहिए सर, 102। यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई परेशानी नहीं। Find the total number of boys visited in park A B C. तो पार्क ए बी सी में कितने भैया, 34, 40 और 28 है ना। 4 3 7 2 9, 90 बच्चे ही हो गए, 90 और 12 यहाँ पर हो गए आपके पास में कितना, 102। तो आपको बस इतना बताना था और कुछ नहीं बताना था। ये बात खत्म होती है आपकी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। आपसे क्या बोल रहा है यहाँ पर, आपसे क्या बोल रहा है यहाँ पर, आपसे बोल रहा है कि if total number of people visited in park F, अब पार्क एफ है नहीं आपके पास में, है ना, आप देख लो आपके पास पार्क कितने हैं, सिर्फ ई तक ही है, एफ नहीं है, तो एफ का रिलेशन दिया होगा किसी के साथ में। तो क्या बोल रहा है, if total number of people visited in park F are 18 more than, 18 more than total number of people visited in park C and D together. तो यहां पर हमारे पास में क्या है, एक पार्क एफ है और यहां पर पार्क सी और डी है। तो यहाँ पर पार्क सी और डी में जितने भी लोग विजिट कर रहे हैं उससे 18 लोग ज्यादा होंगे पार्क एफ में। तो हम सी और डी में देख लेते हैं पहले कितने लोग आ, कर रहे हैं यहाँ पर विजिट। तो सी और डी में 76 और 68 कर रहे हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे सर 76 और 68, तो इसका टोटल कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, 8 और 6 कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा, 7 6 13 और ये 14 हो जाएगा। तो 144 लोग विजिट कर रहे हैं, 144 लोग विजिट कर रहे हैं। अब आपसे क्या बोल रहा है कि एफ में जो है वो इससे 18 ज्यादा है, तो यहां पर अपन क्या करेंगे, प्लस 18 कर देंगे, ठीक है ना। तो 144 में अगर आप 20 जोड़ते हो तो 164 होता, तो आप यहां पर दो कम कर लो तो ये 162 हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारे पास एफ में कितने लोग हैं ये पता चल गया। अब आपसे क्या बोल रहा है, and out of total people visited in park F four by ninth are girls. तो यहां पर आपके कुछ बॉयज होंगे और यहां पर कुछ गर्ल्स होंगी। Four by ninth of girls यानी कि टोटल अगर 9 है तो उसमें से 4 गर्ल्स हैं, तो अगर ये 4 गर्ल्स हैं तो 5 आपके बॉयज हो जाएंगे, हाँ सर, और ये 9 को रिप्रेजेंट करेगा, हाँ सर, है ना, 5 और 4 9, 9 की वैल्यू 162। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा सर, मल्टीप्लाई फैक्टर 9 1 जा 9, ठीक है सर, और 9 8 जा 72, ठीक है सर। आपसे क्या पूछ रहा है सर, आपसे पूछ रहा है कि find the number of boys visited in park F, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू पूछ रहा है, यानी कि यहाँ पर आपको 18 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये कितना हो जाएगा सर, 90, ये कितना हो जाएगा सर, 90। तो आपका इस सवाल का जो सही जवाब होगा वो होगा सर ए ऑप्शन। वो क्या होगा सर, ए ऑप्शन। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? आपसे बोला गया था कि एक पार्क एफ है जिसमें सी और डी पार्क में विजिट करने वाले लोगों की कुल संख्या से 18 लोग ज़्यादा विजिट कर रहे हैं। अब यहाँ पर जितने लोग विजिट कर रहे हैं उसमें से जो लड़कियां हैं वो टोटल का फोर बाय नाइन है, तो हमने इसका फोर बाय नाइन निकाल लिया, तो हमारे पास में गर्ल्स आ जाएंगी। बट हमसे पूछा बॉयज़ था, तो 162 का अगर फोर बाय नाइन जो है वो गर्ल्स हैं तो फाइव बाय नाइन जो होंगे वो क्या होंगे सर, आपके बॉयज़ होंगे, ठीक है। तो ऐसे करके आप इसका सही आंसर निकाल सकते थे। कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं। चलिए तो इसको यहां से हटाते हैं, इसको यहां से हटाते हैं। अब बात करते हैं सर इस सवाल की। आपसे क्या बोल रहा है, what percent of girl visited in park A with respect to the total number of people, यानी कि बॉयज और girls visited that park approximately, approximately. तो आपसे क्या बोल रहा है, आपसे बोला what percent of girls visited in park A. तो पार्क ए में जो गर्ल्स हैं वो कितनी है सर, 30 है, ठीक है ना, वो 30 है।
और किसके बारे में बात कर रहा है? बात कर रहा है उसी पार्क में टोटल बच्चों के कंपैरिजन के साथ में, यानी कि 64 के साथ में आपको कंपेयर करना है। इंटू यहाँ पर 100 कर देंगे तो यहाँ पर आपको इसको सॉल्व करना है। इसको सॉल्व करके आपका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा सर 47 परसेंट अप्रॉक्सीमेटली वैल्यू आएगी ये, है ना, ये अप्रॉक्स वैल्यू आएगी। तो ये आंसर जो आएगा ये आएगा सर 47। ठीक है, इसे आप सॉल्व कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे फटाफट, आगे बढ़ेंगे फटाफट, टाइम बचाएंगे। अब बात करते हैं सर इस सवाल की। आपसे बोला if park E charge rupees twenty four for each people, हर एक हर एक विजिटर से अगर वो चौबीस रुपये चार्ज करता है, चाहे वो बॉयज हो चाहे वो गर्ल्स हो, who visited the park, then find the total revenue get by park E। तो पार्क ई में टोटल बच्चे कितने हैं? पार्क ई में टोटल बच्चे कितने हैं भैया आपके पास में? 54 है। तो आपको क्या बताना है सर, 54 इंटू ट्वेंटी फोर, ये बताना है, ये रेवेन्यू आएगा आपका। तो ये कितना हो जाएगा सर, 16। ठीक है, ये आपके पास में कितना है सर, 20, और ये कितना है 8, कितना हो गया 28 और एक 29। ठीक है, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा सर, फाइव टू ज़ा टेन और ये ट्वेल्व, वन टू नाइन सिक्स। तो वन टू नाइन सिक्स यानी कि आपका बी ऑप्शन जो होगा वो सही जवाब होगा। बी ऑप्शन जो होगा वो आपका सही जवाब होगा, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इसको यहाँ से हटाते हैं। अब बात करते हैं, अब बात करते हैं इस सवाल की। क्या बोल रहा है सर, टोटल पीपल यानी कि boys plus girls who visited park B is what percentage more than total people who visited park E, और अप्रोक्सीमेट वैल्यू बतानी है। तो आपको टोटल ही देखना है हर जगह, कहाँ कहाँ देखना है सर, आपको देखना है बी में और ई में। तो बी में टोटल कितने लोग हैं सर, बी में टोटल लोग हैं सेवेंटी टू, सेवेंटी टू। और ई में क्या है भैया, ई में टोटल लोग कितने हैं, ई में टोटल लोग हैं सर फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर। तो आपको बताना है कि भैया यहाँ पर जो लोग हैं वो इससे कितने प्रतिशत ज़्यादा है, व्हाट परसेंटेज मोर बोला है। तो पहले तो इसका डिफरेंस निकालना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर आठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सर आपका सिक्सटी टू, और दस जोड़ेंगे तो सेवेंटी टू, यानी कि अट्ठारह, अट्ठारह अपॉन फिफ्टी फोर इंटू कितना करेंगे सर हंड्रेड, तो वन बाई थ्री आएगा, यानी कि थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री आएगा। थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री को अप्रोक्सीमेट करोगे तो क्या आएगा सर, थर्टी थ्री आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये इस सवाल का क्या हो जाएगा सर, जवाब हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी मेरे ख्याल से आपको नहीं होनी चाहिए, है ना। एक बार देख लो इसको अच्छे से, हो गए भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको हटाते हैं यहाँ से। अब हमारे पास जो अगले पांच सवाल हैं वो नंबर सीरीज पर आधारित हैं, है ना। तो यहाँ पर सवाल में क्या लिखा, 9.8, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर 8.9, फिर 11.6, फिर 8, फिर 12.5। तो यहाँ पर आप अगर एक चीज़ ऑब्जर्व करोगे तो जैसे अब आपको यहाँ तो पता नहीं क्या नंबर है तो आप यहाँ पर कुछ नहीं बोल सकते, बट यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नंबर बढ़ रहा है, फिर घट रहा है, फिर बढ़ रहा है, यानी कि यहाँ पर कुछ ना कुछ प्लस माइनस प्लस माइनस हो रहा है, ठीक है। तो हम इसमें जगह बना लेते हैं, थोड़ी सी जगह बना लेते हैं। यहाँ पर हमने लिखा कि सर ये 9.8 है, फिर यहाँ पर ब्लैंक है, फिर यहाँ पर 8.9 है, फिर यहाँ पर ब्लैंक है, फिर 11.6 है, फिर 8 है और फिर 12.5 है।
तो अभी हमारे पास में क्या है कि सेकंड नंबर ही हमारे पास अननोन आ गया, तो क्या करेंगे यहाँ पर, तो हम यहाँ पर पीछे से स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर हमने देखा कि यहाँ पर आपको प्लस फोर पॉइंट फाइव करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको माइनस का थ्री पॉइंट सिक्स करना पड़ेगा, ठीक है, माइनस का थ्री पॉइंट सिक्स करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको प्लस का टू पॉइंट सेवन करना पड़ेगा, है ना, नौ और सात सोलह का छः हो गया, आठ दो दस ग्यारह हो गया, तो यहाँ पर प्लस का टू पॉइंट सेवन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा और यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा वो समझना है। अब आपको ये चीज़ समझ में आनी चाहिए कि सर ये जो है, अगर मैं डेसिमल को भूल जाऊँ तो ये कितना है सर, नाइन इंटू फाइव हो रहा है, ये जो है ये कितना है नाइन इंटू फोर हो रहा है, ये जो है ये नाइन इंटू थ्री हो रहा है, यही हो रहा है प्लस में माइनस में प्लस में, यही हो रहा है। अगर डेसिमल को भूल जाओ, मान लो ये 45 है, 36 है और ये 27 है, इसका मतलब पाँच चार तीन, तो यहाँ पर क्या होगा दो होगा। नाइन इंटू टू करेंगे तो यहाँ पर कितना होना चाहिए, अट्ठारह होना चाहिए। और यहाँ पर अगर नाइन इंटू टू तो इसके पहले क्या नाइन इंटू वन होना चाहिए, यानी कि नौ होना चाहिए, हाँ या ना। बट यहाँ पर सर डेसिमल भी लगा है तो ये कितना हो जाएगा sir, point eight, one point eight हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा सर, जीरो पॉइंट नाइन हो जाएगा। अच्छा, फिर ये प्लस है माइनस है प्लस है, तो यहाँ क्या होगा माइनस होगा, और यहाँ पर क्या होगा प्लस होगा। तो 9.8 में हम पॉइंट नाइन ऐड करेंगे, तो 9.8 में जब हम पॉइंट नाइन ऐड करेंगे, ठीक है, पॉइंट नाइन ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सर, सत्रह हो जाएगा, और यहाँ पर टेन पॉइंट सेवन हो जाएगा। तो यहाँ पर ये जो नंबर आएगा ये आपका क्या आएगा सर, टेन पॉइंट सेवन आएगा। अब टेन पॉइंट सेवन में से अगर आप वन पॉइंट एट माइनस कर दो, टेन पॉइंट सेवन में से आप वन पॉइंट एट माइनस कर दो, तो सत्रह में से आठ जाएगा तो कितना बचेगा, नौ बचेगा, और नौ में से एक जाएगा तो कितना बचेगा, आठ बचेगा। तो क्या एट पॉइंट नाइन आ रहा है? हाँ आ रहा है। इसका मतलब हमारा सही जवाब जो है वो टेन पॉइंट सेवन है। हमारा सही जवाब जो है वो क्या है सर, टेन पॉइंट सेवन है। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं, पक्का। तो यहाँ पर आपको इस तरह से थोड़ा सा सोचना चाहिए था, ठीक है बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस सवाल की चर्चा करते हैं। अब आपके पास में सवाल आ गया 400, 274, 209, 181, 172 और क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो यहाँ पर भी नंबर आसपास ही दिख रहे हैं, तो हम यहाँ पर डिफरेंस ही निकालते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर पहले हम डिफरेंस निकाल के देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पर लिखा सर यहाँ पर 400 है, यहाँ पर 274 है, यहाँ पर 209 है, यहाँ पर 181 है, यहाँ पर 172 है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, ध्यान से देखो, यहाँ से अगर मुझे यहाँ जाना है, ठीक है, तो इसमें 9 जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा, हाँ सर, ठीक है सर, तो ये माइनस नाइन करने पर आएगा। यहाँ से अगर मुझे यहाँ जाना है तो मैंने कहा इसमें क्या जोड़ दें सर, इसमें 19 जोड़ेंगे तो 200 होगा और 9 जोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 19 और 9 28, यानी कि यहाँ पर 28 हो जाएगा, ठीक है सर। यहाँ से यहाँ जाना है सर, तो मैंने कहा सर यहाँ पर 14 में से 9 जाएगा तो कितना बचेगा सर, 5 बचेगा, ठीक है ना, और 26 में से ये 20 गया तो 6 बचेगा, ठीक है सर, ये 26 हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से यहाँ जाना है तो ये कितना हो जाएगा सर आपका, यहाँ पर ये आपका 26 जोड़ोगे तो 300, 126, 126, ये माइनस का होगा, ठीक है ना। अच्छा, यानी कि यहाँ पर भी कुछ माइनस करने पे वैल्यू आ जाएगी। अब हमें देखना है इनमें कुछ रिलेशन है क्या, इसमें कुछ रिलेशन है क्या। तो मैंने बोला यार ये जो नंबर है ये 5 का क्यूब प्लस 1 है, विथ नेगेटिव साइन। ये जो है ये चार का क्यूब प्लस एक है विथ नेगेटिव साइन। ये जो चीज़ है ये तीन का क्यूब प्लस एक है, फिर नेगेटिव साइन। ये जो चीज़ है ये दो का क्यूब प्लस एक है विथ नेगेटिव साइन, है ना। तो माइनस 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 सब जगह चल रहा है, यहाँ भी माइनस होगा, पाँच चार तीन दो तो यहाँ पर एक होगा। तो ये जो नंबर होगा वो एक का क्यूब प्लस एक होगा, यानी कि ये माइनस का टू होगा, माइनस का टू होगा। तो यहाँ पर जो नंबर आएगा वो कितना आएगा सर, माइनस का टू होगा, तो यहाँ पर नंबर जो आएगा वो 170 आएगा। तो 170 जो है ये आपका सही जवाब होगा, 170 जो है ये आपका सही जवाब होगा। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की। तो आपने इनका कॉमन जो भी डिफरेंस आ रहा है वो निकाला, कॉमन डिफरेंस मतलब डिफरेंस निकाला, और डिफरेंस निकालने के बाद जो नंबर आ रहा है वो परफेक्ट क्यूब के आसपास है, है ना, परफेक्ट क्यूब के आसपास है। ठीक है ना, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं, पक्का आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं इस सवाल की। यहाँ पर लिखा है sir one one question mark fifteen one zero five nine forty five, one one question mark fifteen one zero five nine forty five. क्या होगा इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर, तो कैसे करेंगे इसको ध्यान से देखिए। मैंने लिखा sir one one question mark fifteen one zero five और नाइन फोर्टी फाइव। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर देखेंगे कि इसके बीच में रिलेशन है कि सेवन करना पड़ेगा, इसके बीच में रिलेशन है कि यहाँ पर नाइन करना पड़ेगा। ठीक है ना, ऐसा कुछ दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है। तो नौ के पहले कितना, सात, सात के पहले क्या होना चाहिए, अगर हम ऑड नंबर की बात करें तो वो पाँच होना चाहिए। पाँच के पहले क्या होना चाहिए सर, पाँच के पहले फिर वो तीन होना चाहिए, और तीन के पहले क्या होना चाहिए सर, एक होना चाहिए। तो वन इंटू वन वन होता है, वन इंटू थ्री थ्री होता है, थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन होता है। तो सही बैठ गया। इसका मतलब जो हमारा अननोन था, जो क्वेश्चन मार्क था वो कितना था सर, थ्री था। कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं, पक्का। तो इस तरह से आपको अप्रोच करना चाहिए। ठीक है, तो ये इतनी तेज़ी से आपको जो है वो दिख जाना चाहिए कि यार यहाँ पर तो ये चीज़ लगने वाली है। अगर आपकी ये प्रैक्टिस है और आप इतने जल्दी ऑब्जर्व कर पाओगे तभी आपको नंबर सीरीज़ के क्वेश्चन को करने में फ़ायदा है, नहीं तो फिर टाइम अगर आप लेके कर रहे हो तो फिर तो आपका टाइम जो है वो आपका वेस्ट हो रहा है। ठीक है ना। चलिए, तो यहाँ पर जो बच्चा इसको जल्दी से पहचान के करेगा उसका टाइम सेव होगा, वो अपना टाइम सेव करेगा और आगे चलकर उस टाइम का यूटिलाइज करेगा किसी और क्वेश्चन के लिए, और उसके जो नंबर ऑफ अटेम्प्ट हैं वो बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पर क्या है सर, बारह है, समथिंग सिक्स नाइन एटीन और फोर्टी फाइव। तो छः का डेढ़ गुना होता है, इसका दो गुना होता है, इसका कितना होगा, ढाई गुना होगा, छत्तीस और नौ। ठीक है, समझ में आ गया, समझ में आ गया। तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर ये करना है सर, ये बारह है, यहाँ पर ये ब्लैंक है, यहाँ पर ये छः है, यहाँ पर ये नौ है, यहाँ पर ये अट्ठारह है, यहाँ पर ये पैंतालीस है। अब यहाँ पर क्या होगा, ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या होगा, ध्यान से देखो, ये साफ साफ दिख रहा है कि इसका 1.5 टाइम्स है, ये इसका 2 टाइम्स है, ये इसका 2.5 टाइम्स है, है ना। 18 इंटू फाइव बाई टू, तो दो से जाएगा ये नौ बार, नाइन फाइव से फोर्टी फाइव, सही है, है ना, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर ये समझ में आ गया। तो इसका मतलब यहाँ पर और यहाँ पर क्या होगा, मैंने कहा 2.5 के पहले 2 है, उसके पहले 1.5 यानी 0.5 का चेंज आ रहा है। तो यहाँ पर 1.5 में से 0.5 कम करेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा 1, और फिर यहाँ पर कितना आएगा 0.5। तो 12 इंटू पॉइंट फाइव कितना होगा छः, छः इंटू वन कितना होगा छः, यानी कि जो अननोन है वो कितना है सर छः। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो आपका जो सही जवाब है वो कितना है सर छः, ठीक है। आपका जो सही जवाब है वो कितना है सर छः। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इसको देखते हैं। अब यहाँ पर सवाल आ गया सर thirty four eighteen ten six three, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा sir, thirty four eighteen ten six three, thirty four का आधा होता है सत्रह, उससे एक ज़्यादा है। अट्ठारह का आधा होता है नौ, उससे एक ज़्यादा है। दस का आधा होता है पाँच, उससे एक ज़्यादा है। ठीक है, समझ में आ गया, समझ में आ गया। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम क्या करेंगे, ध्यान से देखो। मैंने कहा थर्टी फोर, फिर एटीन, फिर टेन, फिर सिक्स, फिर ब्लैंक, फिर थ्री। तो मुझे यहाँ से यहाँ जाना है, तो मैं क्या करूँगा, इसको दो से डिवाइड करके फिर एक कर दूंगा। यहाँ से यहाँ जाना है तो इसको दो से डिवाइड करके एक ऐड कर दूंगा, इसको दो से डिवाइड करके एक ऐड कर दूंगा। तो इसको दो से डिवाइड करूंगा और एक ऐड करूंगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर चार आ जाएगा। और फिर इसको दो से डिवाइड करूंगा तो दो आएगा, प्लस एक करूंगा तो तीन आएगा। सही बैठ गया। इसका मतलब जो मेरा अननोन है वो कितना है सर, चार है। मेरा जो अननोन है वो कितना है सर, चार है। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की, पक्का, आसान था, इजी था, हाँ या ना। चलिए भाई, हो गया होगा ये, है ना। आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं अपन कुछ हमारे पास में अर्थमेटिक के सवाल हैं, उनको सॉल्व करते हैं। तो सवाल में क्या लिखा हुआ है कि a man invested a sum at a certain rate of interest on simple interest and he got 60% more amount after 8 years. तो यहाँ तक पढ़ के समझ में आता है कि एक व्यक्ति है जिसने कि एक निश्चित ब्याज दर से, जो कि साधारण ब्याज है, उस दर से कुछ धनराशि निवेश की है और उसको आठ साल बाद जो राशि मिल रही है वो उसके निवेश की गई राशि से साठ प्रतिशत ज़्यादा मिल रहा है, यानी कि उसको साठ प्रतिशत ब्याज मिला होगा, इसका मतलब ये हो गया। बट वो मिला कितने साल में है, आठ साल में मिला है। तो सिंपल इंटरेस्ट है तो हर साल बराबर बराबर मिला होगा। तो यहाँ से हम पता लगा सकते हैं कि हर साल उसको कितना प्रतिशत ब्याज मिल रहा है, यानी कि हम रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल सकते हैं सिक्सटी अपॉन एट करके, यानी कि सेवन पॉइंट फाइव। ठीक है सर। अब आपसे बोला है if he invest rupees nine six double zero at the same rate of interest on simple interest, then find the total interest he could he would get after four years. तो वो बोल रहा है कि अगर वो नौ हज़ार छह सौ रुपये निवेश करता है उसी साधारण ब्याज की दर से, तो उसे चार साल बाद जो इंटरेस्ट मिलने वाला है वो कितना होगा, ठीक है ना। कैसे करेंगे सर इसको, ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले हमको ये समझ में आ गया सर कि आपने अगर सौ निवेश किया तो आपको मिला सर एक सौ साठ, तो आपको एक्चुअली में मिला कितना सर, साठ मिला। ये कितने साल में मिला सर, आठ साल में मिला, यानी कि आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है। ये आपका रेट ऑफ सिंपल इंटरेस्ट हो गया सर, ठीक है ना। अच्छा, अब आपके पास में नौ हज़ार छह सौ रुपये है, ठीक है, ये हो गया आपका P इंटू are करेंगे, आर आपके पास में कितना है साढ़े सात, उसको अपन ने फिफ्टीन बाई टू लिख दिया, ठीक है। तो P into R into T कितना करना है आपको चार, और अपॉन कितना हंड्रेड, यही चीज करना है, यही चीज करना है, है ना। P into R into T upon hundred, ये चीज करनी है, ठीक है सर। तो यहां से आपके दो जीरो चले जाएंगे, हाँ सर। यहां से ये चीज बन जाएगी सर फोर्टी एट, हाँ सर, और ये पंद्रह इंटू चार कितना हो जाएगा सर आपके पास साठ, तो फोर्टी एट इंटू साठ करना है आपको, तो एक जीरो तो लगेगा लगेगा, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, ट्वेंटी फोर और फोर ट्वेंटी एट, यानी कि two double eight zero, two double eight zero, यानी कि आपका जो बी ऑप्शन होगा वो आपका सही जवाब होगा, वो आपका सही जवाब होगा। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं, पक्का आगे बढ़ सकते हैं। तो आसान सा सवाल था, साधारण सा सवाल था, आगे बढ़ते हैं और टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। नेक्स्ट सवाल पर आते हैं। आपसे बोला A is forty percent more efficient than B and both together can complete a work in nine three by eight days. If A work for first five days alone and remaining work completed by B, then find in how many days total work will be completed. तो आपको एक बार तो ये कहा गया कि ए की जो कार्यक्षमता है वो बी से चालीस प्रतिशत ज़्यादा है, ठीक है, तो यहाँ पर उन दोनों की एफिशिएंसी का रेशियो पता चल जाएगा हमें। फिर वो बोल रहा है कि भैया दोनों मिलकर काम करते हैं तो नाइन थ्री बाई एट में काम कंप्लीट कर देते हैं, यानी कि यहाँ से टोटल वर्क भी पता चल जाएगा आपको। अब वो बोल रहा है कि अगर ए पहले पाँच दिन काम करता है अकेले और फिर उसके बाद जो है बचा हुआ काम बी करता है, तो इस तरह से जो टाइम लगेगा टोटल काम को करने में वो कितना लगेगा वो पता लगा लीजिए। तो कैसे करेंगे सर, ध्यान से देखिए। मैंने यहाँ पर बोला सर यहाँ पर ए है और यहाँ पर बी है, यहाँ पर ए है और यहाँ पर बी है। तो मैंने कहा ए की एफिशिएंसी 40 परसेंट ज़्यादा है, तो 40 परसेंट ज़्यादा है तो इसकी एफिशिएंसी अगर पाँच होगी तो इसकी एफिशिएंसी सात होगी। 40 परसेंट का मतलब होता है टू बाय फाइव ज़्यादा है, तो जिससे हम कंपैरिजन करते हैं वो बेस वैल्यू बन जाता है। तो ए का कंपैरिजन हो रहा है बी से, तो बी की एफिशिएंसी अगर पाँच होगी तो ए की एफिशिएंसी से दो ज़्यादा होगी, ये चीज़ हो गई आपकी। दूसरा चीज़ आप ये भी कर सकते थे कि अगर इसकी एफिशिएंसी सौ है तो इसकी एक सौ चालीस होगी, फिर ट्वेंटी से काटोगे तो सात बार पाँच बार, ये भी कर सकते थे आप, ठीक है ना। चलिए तो ये चीज़ यहाँ से हटाते हैं। अब ये बात करते हैं सर कि ये इनकी एफिशिएंसी हमने मान ली कि क्या क्या है।
अब हमें मालूम है कि ए और बी अगर मिलकर काम करते हैं तो काम जो है वो nine three by eight, nine three by eight days में कंप्लीट होता है, यानी कि ये जो चीज़ है ये आपको टोटल वर्क दे देगा। तो यहाँ पर क्या होगा, ए प्लस बी यानी कि बारह हो जाएगा इंटू सेवेंटी फाइव बाई एट हो जाएगा, ठीक है, फोर टू ज़ा और फोर थ्री ज़ा, तो यानी कि ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस अपॉन दो। इसको अपन ऐसे ही रहने देते हैं, ये हमारा टोटल वर्क आ गया। अब अपन बात करते हैं सर यहाँ पर कि वो बोल रहा है कि अगर ए ने अकेले पाँच दिन काम किया और बी ने फिर बचा हुआ काम किया, अब कितने दिन में उसने बचा हुआ काम कंप्लीट किया वो तो पता नहीं है, बट काम है कितना, काम है आपका दो सौ पच्चीस अपॉन दो है। तो ए ने अगर पाँच दिन काम किया तो ए की एफिशिएंसी कितनी है, सात है, तो ये पैंतीस यूनिट कर देगा, ठीक है। बी की एफिशिएंसी कितनी है, पाँच है, ये फाइव टी हो जाएगा और यहाँ से दो सौ पच्चीस अपॉन दो हो जाएगा। तो यहाँ से फाइव टी जो होगा वो कितना होगा सर, दो सौ पच्चीस अपॉन टू माइनस यहाँ पर पैंतीस हो जाएगा। यहाँ से दो सौ पच्चीस में से कितना जाएगा, सत्तर जाएगा। दो सौ पच्चीस में से कितना जाएगा सर, सत्तर जाएगा, है ना। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा सर, one fifty five upon two ये हो जाएगा। तो यहाँ से अगर आप टी निकालना चाहो तो टी कितना होगा सर, पाँच से इसको डिवाइड करेंगे तो फाइव थ्री ज़ा फाइव वन ज़ा, तो ये हो जाएगा सर थर्टी वन बाई टू। तो ये तो टी आ गया, बट ये टाइम मांगा क्या नहीं, टाइम मांगा है कि अगर ए पहले पाँच दिन काम करता है और बचा हुआ काम बी करता है तो टाइम कितना लगेगा, यानी कि फाइव प्लस टी निकालना है आपको। तो आपका जो रिक्वायर्ड टाइम है, आपका जो रिक्वायर्ड टाइम है वो कितना है sir, T plus five. T plus five यानी कि टी आपके पास कितना है सर, थर्टी वन बाई टू, और ये फाइव कितना है आपके, आ, ये तो फाइव ही है, तो ये कितना हो जाएगा सर आपके पास में टेन, यानी कि forty one by two. Forty one by two का मतलब हो गया आपके पास में ट्वेंटी वन बाई टू। तो ट्वेंटी वन बाई टू इस सवाल का सही जवाब होगा, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। तो हमें ए और बी की इफिशियंसी के बारे में जानकारी थी, अगर इनकी इफिशियंसी हमें हमारे पास आ चुकी है तो हम इनटू नंबर ऑफ टाइम या नंबर ऑफ डेज करेंगे तो हमारा टोटल वर्क आ जाएगा। अब टोटल वर्क आ चुका है, अब वो बोल रहा है अगर ए पहले पाँच दिन काम करता है अकेले, फिर चला जाता है, बचा हुआ काम बी करता है, तो इस तरह से काम करने में कितना लगेगा टोटल समय, वो आपको निकालना था, ठीक है ना। कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं सर इस सवाल की। अब आपसे बोल रहा है train A running at speed of 54 kilometre per hour crosses a platform of length same as that of the train in 36 seconds. तो आपसे बोल रहा है एक ट्रेन ए है जिसकी स्पीड आपको पता है, वो एक प्लेटफॉर्म को पार कर रहा है जिसकी लंबाई ट्रेन की लंबाई के बराबर है, और उसको पार करने में उसको कितना समय लग रहा है सर, 36 सेकंड, यानी ट्रेन प्लेटफॉर्म को 36 सेकंड में पार कर रही है। तो यहां तक हम अगर काम करते हैं तो यहां से हमें ट्रेन की लेंथ और प्लेटफॉर्म की लेंथ जो कि दोनों की बराबर है वो निकल जाएगी। उसके बाद फिर क्या बोल रहा है, train B which is 230 metre long crosses the same platform in 25 seconds. अब हमें ट्रेन बी की लेंथ पता है, प्लेटफॉर्म की लेंथ हमने पहले निकाल ली थी तो दोनों की लेंथ पता चल गई, और उसको वो पार कर रहा है 25 सेकंड में, तो यहाँ से हमें स्पीड ऑफ ट्रेन बी पता चल जाएगा, और वही हमसे पूछा है, है ना, वही हमसे पूछा है। तो कैसे अप्रोच करेंगे सर, ध्यान से देखिए। तो यहाँ पर जो पहला केस होगा वो ये होगा कि सर ट्रेन ए की जो लंबाई है वो एक्स है, प्लेटफॉर्म की लंबाई भी हमने एक्स मान ली, तो ये हो गया सर टोटल डिस्टेंस। डिस्टेंस जो होता है वो सर स्पीड इंटू टाइम होता है। स्पीड क्या होगा सर, 54, इसको फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मीटर पर सेकंड में आ जाएगा, और टाइम कितना लग रहा है सर, 36। तो ये कौन सा केस हुआ सर, जब ट्रेन प्लेटफॉर्म को पार कर रहा है। तो जब ट्रेन प्लेटफॉर्म को पार कर रहा है तो अपनी और प्लेटफॉर्म की लंबाई पार करेगा, किस स्पीड से पार करेगा, अपनी स्पीड से पार करेगा, और उसे कितना समय लग रहा है, 36 सेकंड लग रहा है। तो यहां से हमें क्या पता चल रहा है सर, यहां से हमें पता चल रहा है कि यहां से जो टू एक्स होगा, अगर हम इसको कैंसिल करेंगे 3 से, ठीक है ना, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा सर, पंद्रह इंटू छत्तीस, है ना, पंद्रह इंटू छत्तीस, तो ये हो जाएगा सर पाँच सौ चालीस, है ना, पाँच सौ चालीस। तो यहाँ से x की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी सर, टू सेवेंटी। X किलो टू सेवेंटी, यानी कि यही आपकी लेंथ ऑफ ट्रेन है और यही आपका लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म है। अब लेंथ ऑफ ट्रेन में लेंथ ऑफ ट्रेन में कौन सा ट्रेन है भैया, ए है, तो यहाँ पर ए लिख देते हैं। ये बात खत्म हो गई, ठीक है सर। अब हम बात करते हैं सेकंड केस की। सेकंड केस में क्या हो रहा है, सेकंड केस में एक ट्रेन बी है जिसकी लंबाई 230 मीटर है और वो प्लेटफॉर्म को पार कर रहा है जिसकी लंबाई 270 मीटर हम निकाल चुके हैं, और उसे पार करने में उसे कितना समय लग रहा है सर, 25 सेकंड लग रहा है। तो ये 25 सेकंड कर दिया। तो यहां से आपको क्या समझ में आएगा सर, ये आपका डिस्टेंस है और ये आपका क्या है सर, स्पीड है। तो यहाँ से आ, ये आपका टाइम है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहाँ से क्या आ जाएगा सर, स्पीड आ जाएगी। स्पीड किसकी आएगी सर, ट्रेन बी की स्पीड आएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये कितना हो रहा है सर, 500, तो यहाँ पर ये हो जाएगा सर 20, बढ़िए मीटर पर सेकंड में आएगा। आपके पास में जो ऑप्शन है वो किलोमीटर पर आवर में है। तो आप यहाँ पर क्या करोगे सर, यहाँ पर आप अट्ठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा sir, 72 kilometre per hour, 72 kilometre per hour, ठीक है। तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी, एक ट्रेन थी वो एक प्लेटफॉर्म को पार कर रही थी, दोनों की लंबाई बराबर है, अपनी स्पीड से पार करेगी, समय दिया हुआ है, तो यहाँ से ट्रेन ए और प्लेटफॉर्म की लेंथ निकाल ली, प्लेटफॉर्म की लेंथ हमें आगे यूज करनी है। अब कोई एक दूसरी ट्रेन है बी जिसकी लंबाई पता है, वो प्लेटफॉर्म को पार कर रहा है, उसकी लंबाई पता होनी चाहिए थी, निकाल लिया हमने पहले, और उसको टाइम लग रहा है पच्चीस सेकेंड, तो यहाँ से उस ट्रेन की स्पीड आ जाएगी, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत यहाँ पर, चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको यहाँ से हटाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अब आपसे क्या बोल रहा है भैया कि four year ago ratio of age of A and B was three is to four. तो चार साल पहले ए और बी की एज का जो रेशियो था वो थ्री इज टू फोर था। आपसे बोल रहा है average of present age, average of present age of A B and C is twenty six years. तो वर्तमान में ए बी सी तीन लोगों की जो प्रेजेंट एज है उसका जो एवरेज है वो 26 है। तो यहां से हम सम निकाल सकते हैं, है ना, थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। C is 11 year younger than B, C की जो एज है वो बी से 11 साल कम है, है ना, सी छोटा है बी से कितना, 11 साल छोटा है। What is the present age of B, आपको बी का एज बताना है। तो भैया चार साल पहले ए और बी का जो भी एज का रेशियो था वो हमें पता है। प्रेजेंट में उन तीनों ए बी सी तीनों की एज का एवरेज पता है, यानी कि टोटल पता है, और सी के बारे में ये पता है कि सी बी से 11 साल छोटा है। आपसे पूछ रहा है बी की एज क्या होगी, तो यहाँ पर क्या करेंगे, कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। अगर यहाँ पर हम बोलते हैं कि इनकी एज जो है वो थ्री एक्स और फोर एक्स है, कब है ये एज सर? चार साल पहले है। तो अभी इसमें अगर हम चार ऐड कर देंगे, अगर अभी हम इसमें चार ऐड कर देंगे, अगर हम अभी इसमें चार ऐड कर देंगे तो यहाँ पर जो आएगा वो थ्री एक्स प्लस फोर और फोर एक्स प्लस फोर आ जाएगा और ये प्रेजेंट एज आ जाएगी। ये क्या आ जाएगी सर? प्रेजेंट एज आ जाएगी। किसकी आ जाएगी सर? ये प्रेजेंट एज आ जाएगी सर आपकी ए की और बी की। अब सी के बारे में जानकारी कि सी जो है वो 11 साल छोटा है, तो इसमें से 11 कम करेंगे तो फोर एक्स माइनस सेवन हो जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, इन तीनों का जो टोटल है, इन तीनों का जो टोटल है चार चार आठ तीन ग्यारह एक्स और चार चार आठ में से सात गया एक, इन तीनों का जो टोटल है वो ट्वेंटी सिक्स इंटू थ्री के बराबर है, है ना। क्यों? क्योंकि एवरेज है 26, तो this upon three is equal twenty six होना चाहिए था। तो ये कितना जाएगा सर आपके पास में 78, एक उसके पास जाएगा तो ये हो जाएगा सर 77 और x की वैल्यू आ जाएगी सर आपके पास में 7। अब आपसे b की एज पूछ रहा है, आपसे किसकी एज पूछ रहा है? b की एज पूछ रहा है, प्रेजेंट एज पूछ रहा है, यानी कि आपको फोर एक्स प्लस फोर की वैल्यू चाहिए। तो फोर इंटू सेवन करेंगे प्लस फोर करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा सर 28 और चार कितना हो जाएगा सर आपके पास में 32। तो इसकी जो प्रेजेंट एज है वो कितनी है सर? 32 है। बी की जो प्रेजेंट एज है वो कितनी है सर? 32 है। तो सिंपल एज का सवाल था, इसमें कुछ भी रॉकेट साइंस नहीं था, ठीक है भैया। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। चल आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं यहां पर कि a man deposit 10% of his salary in PF. तो एक व्यक्ति अपनी आय का 10% पीएफ में डिपॉजिट करता है। He save 30% of the remaining. अब इसके बाद जो बच रहा है उसका 30% वो सेव कर लेता है, ठीक है ना। तो यहां पर आने के बाद बच्चों को थोड़ा कंफ्यूजन होता है कि अच्छा अभी सेविंग कर ली उसने, तो कर ली उसने, है ना। तो उसने क्या किया भैया कि उसके बाद जो भी इनकम है उसकी, उसका 10% निकाला, पीएफ में डाल दिया। अब जो बच गया पीएफ में डालने के बाद उसका 30% निकाला, वो उसकी सेविंग्स है। अब वो बोल रहा है the ratio of his expense on medicine and groceries is three to four of the remaining salary after saving. अब सेविंग हटाने के बाद जो बच रहा था उसको उसने थ्री टू फोर में डिवाइड करके एक्सपेंस कहाँ किया है, मेडिसिन पर और ग्रोसरीज में किया है, ठीक है सर। अब वो बोल रहा है कि if his expense on the medicine was rupees two seven double zero, अब उसका जो मेडिसिन पर खर्चा हो रहा है वो सत्ताईस सौ रुपये हो रहा है, तो आपसे बोल रहा है उसकी मंथली सैलरी कितनी होगी, है ना, उसकी मंथली सैलरी कितनी होगी। तो कैसे इसको अप्रोच करेंगे, ध्यान से देखो। मैंने बोला सर उसकी इनकम है 100, उसका 10% यानी कि उसने 10 निकाला और पीएफ में डाल दिया। अब उसके पास बचा कितना सर, उसके पास बचा 90। अब 90 का 30% यानी कि कितना हो जाएगा सर 27, ये उसकी क्या है सर, सेविंग्स है।
सेविंग्स है। तो इसके पास बचेगा कितना सर, 63। 63 को उसने दो भाग में डिवाइड किया, थ्री इज टू फोर। तीन और चार कितना होता है सर, सात होता है। सात की वैल्यू कितनी है सर, 63 है, यानी कि एक यूनिट के लिए 9 है, तो ये कितना हो जाएगा सर, 27 हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा सर, 36 हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा सर, 36 हो जाएगा, ठीक है ना। ये चीज हो गई। अब ये जो खर्चा कर रहा है वो किसमें कर रहा है, मेडिकल में और किसमें, ग्रोसरीज में, यही बोल रहा है उसमें, है ना, मेडिकल में और ग्रोसरीज में। बट उसने ये बता दिया आपको कि मेडिकल में जो खर्चा हो रहा है वो सत्ताईस सौ रुपये हो रहा है, यानी कि 27 की वैल्यू 2700 है। अगर 27 की वैल्यू 2700 है तो 100 की वैल्यू कितनी होगी सर, इसमें भी दो जीरो लगा दो, यानी कि ये कितना होगा सर आपका 10,000। ये कितना होगा सर आपका 10,000। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अगर वो कल को आपसे पूछता है कि उसकी सेविंग कितनी है तो इसमें दो जीरो लगा दो इसके आगे, है ना, ग्रोसरीज में कितना खर्चा हो रहा है तो ये लगा दो आप, ठीक है। ये सारी चीजें आप कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत। ये इनकम थी, 10% निकाला, पीपीएफ में चला गया, पीएफ में चला गया, जो बचा उसका 30% सेविंग चला गया, जो बचा उसको थ्री टू फोर में मेडिकल और ग्रोसरीज में खर्चा किया। मेडिकल का एक्चुअल खर्चा पता है तो यहाँ पर 27 किलो अगर 2700 है तो 100 की वैल्यू 100 इंटू सौ हो जाएगी, यानी कि 10,000 हो जाएगी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आइए इस सवाल की चर्चा करते हैं। अब आपसे क्या बोल रहा है कि in a mixture of milk and water the proportion of milk by weight is 60%। If both the Uh, sorry, if from the 80 gram mixture, if from the 80 gram mixture 20 gram of mixture is taken out and 6 gram of pure water is added to the mixture, then find the ratio of milk and water in the new mixture. तो आपसे बोल रहा है कि भाई एक मिक्सचर है मिल्क और वाटर का, जिसमें जो मिल्क है वो 60% है, इसका मतलब बाकी 40% वाटर होगा। अब वो बोल रहा है कि अगर 80 ग्राम का ये मिक्सचर है और इसमें से हम 20 ग्राम का मिक्सचर निकाल लेते हैं और उसको हम 6 ग्राम ऑफ प्योर वाटर से रिप्लेस कर देते हैं, तो अब फाइनली जो आपके पास में मिक्सचर होगा उसमें मिल्क और वाटर का रेशियो क्या होगा, ठीक है। कैसे करेंगे इसको ध्यान से देखो, कैसे करेंगे ध्यान से देखो। मैंने कहा सर मेरे पास में मिक्सचर है मिल्क और वाटर का, इसका जो रेशियो है वो ये है कि सर ये आपका 60% है, तो जाहिर सी बात है ये 40% होगा, यानी कि इसका रेशियो होगा सर थ्री इज टू टू। तो ये थ्री इज टू टू है और इसकी जो क्वांटिटी है ये मान लेते हैं कि ये 80 ग्राम है। बट अगर आप इसमें से 20 ग्राम निकालोगे, अगर आप इसमें से 20 ग्राम निकालोगे क्या निकलेगा, मिक्सचर निकलेगा। तो सर इसका रेशियो चेंज नहीं होगा बट इसकी क्वांटिटी चेंज हो जाएगी। तो इसकी क्वांटिटी कितनी हो जाएगी सर, अब 60 ग्राम हो जाएगी। तो आप बोलोगे सर 3 और 2 कितना होता है सर, 5 होता है। 5 यूनिट जो है वो आपका 60 ग्राम के बराबर है, यानी एक यूनिट जो है वो 12 के बराबर हो गया। यानी कि ये कितना हो जाएगा सर आपके पास में 24 हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा सर आपके पास में 36 हो जाएगा। तो ये 36 ग्राम हो जाएगा, ये 24 ग्राम हो जाएगा। अब वो बोल रहा है कि अब आप इसमें 6 ग्राम वाटर मिला रहे हो, तो इसमें 6 ग्राम मैंने वाटर मिला दिया।
तो ये जो डेटा है ये आपका 30 ग्राम हो जाएगा, ठीक है, 30 ग्राम हो जाएगा। और यहाँ पर जो आपका मिल्क है वो तो इतना ही है। आपसे बोला जो फाइनल आपके पास मिक्सचर बन रहा है उसमें मिल्क और वाटर का रेशियो कितना होगा, तो उसमें मिल्क और वाटर का रेशियो यानी कि 36 और 30, 36 और 30, तो सिक्स सिक्स और सिक्स फाइव ज़ा, तो ये आपके पास में आंसर आ जाएगा, ये आपके पास में आंसर आ जाएगा, यानी कि आपका six is to five answer होगा, six is to five answer होगा। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं, पक्का? तो ये इस सवाल का सही जवाब है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, फटाक से आगे बढ़ते हैं भाई साहब। ठीक है, चलिए चलिए, स्पीड आपको मेंटेन करनी पड़ेगी भैया। आपसे बोल रहा है कि a sphere is melted and moulded into solid cylinder. एक स्फीयर को मेल्ट करके उसको हमने एक सॉलिड सिलेंडर बना दिया, यानी कि इस केस में हम क्या करते हैं, जब हम किसी को मेल्ट करके कुछ और बनाते हैं तो फिर दोनों का जो वॉल्यूम है वो सेम होना चाहिए। तो if radius of both solid is equal, है ना, दोनों का रेडियस हमारा सेम है, then find the ratio of total surface area of sphere to the total surface area of cylinder. तो स्फीयर का टोटल सरफेस एरिया और सिलेंडर के टोटल सरफेस एरिया का आपको क्या चाहिए सर, रेशियो चाहिए। तो यहाँ पर आपको फॉर्मूले भी पता होने चाहिए। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे सर, एक स्फीयर है उसको मेल्ट करके हमने सिलेंडर बनाया, यानी कि दोनों का वॉल्यूम सेम होना चाहिए। स्फीयर का वॉल्यूम कितना होता है sir, four upon three pi r cube. Cylinder का कितना होता है सर, पाई आर स्क्वायर एच. फिर बोल रहा है दोनों का रेडियस सेम है, ठीक है सर, तो यहाँ से कुछ फायदा होगा, है ना, रेडियस और हाइट के बीच में कुछ रिलेशन मिल सकता है हमें। फिर वो बोल रहा है कि भैया आपको टोटल सरफेस एरिया जो स्फीयर का है जो कि फोर पाई आर स्क्वायर होता है, और टोटल सरफेस एरिया जो कि सिलेंडर का जो कि टू पाई आर और ब्रैकेट के अंदर आर प्लस एच होता है, उसका रेशियो बताना है। तो क्या करेंगे, कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। मैंने कहा सर यहां पर स्फीयर है, या इसको अपन ऐसे लिख देते हैं भाई साहब कि आपने मेल्ट करके बनाया है, इसका मतलब वॉल्यूम ऑफ स्फीयर जो होगा और जो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर होगा वो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। इसका वॉल्यूम क्या होगा sir, four upon three pi r cube, और ये होगा सर पाई आर स्क्वायर एच. अब इसका आर और इसका आर सेम है तो यहाँ पर आर स्क्वायर हो गया और ये एच हो गया। अब यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है सर, यहाँ पर हमें ये दिख रहा है कि यहाँ से ये जो पाई है ये हमारे बीच नहीं रहेगा, यहाँ से आर स्क्वायर से इसका एक आर बचेगा बस। तो यहाँ से एच की जो वैल्यू है वो कितनी आ रही है sir, four by three times of r आ रही है। तो ये हमारे पास में एच और आर में एक रिलेशन आ चुका है। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे सर, हमें टोटल सरफेस एरिया जो चाहिए वो किसका चाहिए सर, स्फीयर का, ठीक है ना, और हमें चाहिए किसका सर, टोटल सरफेस एरिया किसका, सिलेंडर का। तो हमने बोला सर ये जो होता है ये फोर पाई आर स्क्वायर होता है, है ना, इसका जो होता है वो क्या होता है सर, टू पाई आर और यहाँ पर होगा सर आर प्लस एच, ये चीज़ हो जाएगी। हाँ सर हो जाएगी। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ध्यान से देखो, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे sir, total surface area sphere का और टोटल सरफेस एरिया अपना सिलेंडर का इज इक्वल टू ये हो गया sir four pi r square, यहाँ पर कितना हो जाएगा sir two into pi into r. अब यहाँ पर क्या होगा सर, यहाँ पर आर प्लस एच होगा, तो क्या मैं यहाँ पर आर प्लस एच निकाल लूँ, आर प्लस एच निकाल लूँ। तो यहाँ पर अगर मैं आर दोनों तरफ ऐड करूंगा तो यहाँ पर कितना होगा, सेवन आर बाई थ्री हो जाएगा, सेवन आर बाई थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया, यहाँ पर मैंने सेवन आर बाई थ्री लिख दिया, यहाँ पर मैंने इंटू में सेवन आर बाई थ्री लिख दिया। अब यहाँ पर आपको समझना ये है कि यहाँ से ये आर और आर, आर स्क्वायर चला जाएगा, पाई से पाई चला जाएगा, दो से ये दो बार चला जाएगा, तीन उचक के ऊपर जाएगा तो यहाँ पर ऊपर छः हो जाएगा और नीचे यहाँ पर ये सात बचा हुआ है, ठीक है। तो इसका जो रेशियो आएगा वो सिक्स बाई सेवन आएगा, इसका जो रेशियो आएगा वो क्या आएगा सर, सिक्स बाई सेवन आएगा, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी है ना। फोर पाई आर स्क्वायर ऊपर लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है टू पाई आर और ब्रैकेट में R plus H. R plus H की जो वैल्यू है वो सेवन आर बाई थ्री है। आर स्क्वायर ऊपर नीचे से कैंसिल होगा, पाई ऊपर नीचे से कैंसिल होगा, फोर टू से कटेगा टू टाइम्स और थ्री नीचे वाला उचक के ऊपर जाएगा, सिक्स बाई सेवन बचेगा, ठीक है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या है सर, सिक्स बाई सेवन है। कोई दिक्कत है भाई, कोई परेशानी है नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको यहां से हटाते हैं। अब बात करते हैं इस सवाल की। आपसे क्या बोल रहा है, three partners P Q and R invested their amounts in the ratio of two five seven, ठीक है। At the end of six month P added some more amount such that his investment become equal to half of sum of Q and R Q and R initial investment. If at the end of the year Q's share in profit is rupees four to five, then find the total profit. सवाल को समझ लेते हैं। आपके पास तीन पार्टनर्स हैं जिनका नाम है पी क्यू आर। इनका जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है वो टू फाइव सेवन का है। छः महीने बाद पी कुछ और अमाउंट मिलाता है और वो अमाउंट जो मिलाता है वो किसके बराबर है, वो क्यू और आर के इनिशियल इन्वेस्टमेंट के, है ना, इनिशियल इन्वेस्टमेंट के सम के आधे के बराबर है, सम के आधे के बराबर है। यानी कि उन्होंने कितना इन्वेस्टमेंट किया था क्यू और आर ने, पाँच और सात, यानी कि बारह, उसका आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा छः। और पी ने कितना मिलाया था, दो मिलाया था, तो पी ने दो मिलाया था और छः महीने बाद जो वो मिला रहा है या छः महीने बाद जो भी उसका अमाउंट हो जाएगा उस समय वो कितना हो जाएगा सर, छः हो जाएगा, ठीक है सर। यही बोला है ना, at the end of six month P added some more amount. अब उसने जो अमाउंट मिलाया है उसके बाद, उसके बाद क्या बोल रहा है, such that his investment become equal to half of sum of Q and R initial investment, है ना। तो क्यू और आर के इनिशियल इन्वेस्टमेंट का आधे के बराबर हो जाएगा, तो पांच और सात बारह का आधा छह होता है। अब बोल रहा है कि अगर साल के अंत में क्यू का जो प्रॉफिट शेयर है वो चार सौ पच्चीस रुपए है तो बताओ टोटल प्रॉफिट कितना होगा, ठीक है ना। तो टोटल प्रॉफिट अपने को निकालना है, कैसे करेंगे ध्यान से देखो। मैंने बोला सर यहाँ पर पी है, यहाँ पर क्यू है, यहाँ पर आर है। अच्छा, इसने पांच मिलाया है, इसने सात मिलाया है और इन्होंने आगे चल के कुछ भी नहीं मिलाया, तो इनका जो पैसा है, कितने साल की बात हो रही है sir, if at the end of one year, ठीक है ना। तो ये हो गया बारह, ये भी हो गया सर बारह, अब यहाँ पर इसने कितना मिलाया सर, इसने मिलाया है दो, ये छः महीने तक रहेगा। उसके बाद जो इसने कुछ मिलाया है, मिलाने के बाद जो वो अमाउंट हो जाएगा वो इन दोनों पाँच और सात के सम के आधे के बराबर होगा। पाँच और सात बारह, बारह का आधा छः, तो ये छः हो जाएगा। ये अगले छः महीने के लिए निवेश रहेगा, ठीक है। ये आपका रेशियो आना चाहिए, ये आना चाहिए रेशियो भाई साहब, कोई दिक्कत कोई परेशानी। तो ये कितना हो रहा है सर बारह, और ये कितना हो रहा है सर छत्तीस, तो ये कितना हो जाएगा सर आपके पास में अड़तालीस, ये हो जाएगा सर साठ, ये हो जाएगा सर आपके पास में एट्टी फोर, ठीक है ना। तो बारह से ये जाएगा सर आपके पास में चार बार, बारह से जाएगा सर पाँच बार, बारह से जाएगा सर सात बार, तो ये आपके पास में रेशियो आ जाएगा प्रॉफिट का। आपसे क्या बोल रहा है, आपसे बोल रहा है कि पी क्यू आर, क्यू का जो प्रॉफिट है यानी कि पाँच की जो वैल्यू है वो फोर ट्वेंटी फाइव है। आपसे क्या बोल रहा है, टोटल प्रॉफिट पाँच चार नौ और सात सोलह, सोलह की वैल्यू मांग रहा है ना। तो आप क्या बोलोगे सर, यहाँ पर फाइव एट ज़ा फोर्टी और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, यानी एट्टी फाइव टाइम्स हो गया, तो एट्टी फाइव करना है आपको। तो सोलह इंटू पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा सर आपके पास में अस्सी, ठीक है, ये आपके पास में क्या हो जाएगा सर अस्सी, और सोलह इंटू आठ करेंगे तो कितना हो जाएगा सर एक सौ अट्ठाईस, है ना, अस्सी और फोर्टी एट, एक सौ अट्ठाईस और एक जीरो और लगेगा, तो यानी कि वन टू एट जीरो। तो यहाँ पर आपके पास कितना हो जाएगा सर तेरह सौ साठ, तेरह सौ साठ। तो आपका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा सर वन थ्री सिक्स जीरो। आपका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा सर वन थ्री सिक्स जीरो। कोई दिक्कत कोई परेशानी है ना। तो इन्होंने तो आगे चल के कुछ इन्वेस्टमेंट किया नहीं है, तो पाँच और सात को मल्टीप्लाई कर दिया बारह से, है ना, एक साल में बारह महीने होते हैं। इसने छः महीने बाद कुछ इन्वेस्टमेंट किया है और वो जो इन्वेस्टमेंट करने के बाद अमाउंट हो जाएगा वो इन दोनों के सम के आधे के बराबर होगा, इसलिए हमने ये लिख दिया और इसको सॉल्व करके रेशियो निकाल लिया। पाँच की वैल्यू पता है, सोलह किलो निकालनी थी, ठीक है ना, सिंपल सवाल था। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, shopkeeper marks up price of LED sixty percent above its cost price. तो एक शॉपकीपर है जो कि एलईडी का जो प्राइस है वो सिक्सटी परसेंट बढ़ा के रखता है कॉस्ट प्राइस से, and give three successive discount of twelve point five percent, D percent and twenty five percent. If shopkeeper made a loss of sixteen percent on LED, find second discount allowed by shop. Second discount मतलब डी की वैल्यू आपसे मांग रहा है। तो एक शॉपकीपर है जिसने एक आर्टिकल का प्राइस सिक्सटी परसेंट बढ़ा के रखा है कॉस्ट प्राइस से, और फिर वो उस पर तीन सक्सेसिव डिस्काउंट देता है। ऐसा करने पे उसको सोलह परसेंट का नुकसान होता है। आपसे बोला जो सेकंड डिस्काउंट है उसकी वैल्यू क्या है, आपके पास ऑप्शन है। तो कैसे अप्रोच करेंगे सर, ध्यान से देखो। सबसे पहले लिखेंगे sir mark price, cost price और सेलिंग प्राइस। हम बोलेंगे सर आपने सिक्सटी परसेंट इसको बढ़ा के रखा हुआ है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये कि ये सौ रुपए की कोई चीज़ होगी, आपने एक सौ साठ का स्टिकर चिपका दिया इसके ऊपर, हाँ सर ठीक है। उसके बाद आपको नीचे लिखा है कि आपको सोलह परसेंट का लॉस हुआ है, यानी कि सौ की चीज़ आप एट्टी फोर में बेच रहे होगे, हाँ सर ये भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हमें ये चीज़ मिल चुकी है, हम इसको अभी यहाँ पर ऐसे रहने देते हैं। अब हम बात करते हैं सर कि आप डिस्काउंट दे रहे हो, तीन सक्सेसिव डिस्काउंट दे रहे हो, डिस्काउंट देते किस पर है, मार्क प्राइस पर, और देने के बाद आता क्या है, सेलिंग प्राइस, यानी कि यहाँ पर मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो मिल सकता है। तो पहला जो है वो आपका साढ़े बारह परसेंट का आपका डिस्काउंट है। साढ़े बारह का मतलब होता है एक बटे आठ, यानी कि आठ का स्टिकर चिपका है, आठ का स्टिकर चिपका है और आप एक का डिस्काउंट दे रहे हो, यानी कि सात पर बेच रहे हो।
फिर दूसरा डिस्काउंट है डी परसेंट का, पता नहीं है कितना है, मैंने मान लिया कि पी का स्टिकर चिपका है और आप क्यू में दे रहे हो उसको, पी का स्टिकर चिपका है और क्यू में दे रहे हो आप इसको, ठीक है सर। उसके बाद फिर क्या हो रहा है सर, उसके बाद फिर हो रहा है आपका कि आपने 25 परसेंट का डिस्काउंट दिया। 25 परसेंट का मतलब होता है one by four, one by four का मतलब होता है कि चार का स्टिकर चिपका आपने एक का डिस्काउंट दे दिया। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर लो तो ये हो जाएगा सर थर्टी टू पी, इसको मल्टीप्लाई कर लो ये हो जाएगा सर ट्वेंटी वन क्यू। तो यहाँ से आपको मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो मिल जाएगा। अब मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का जो रेशियो अभी आपका निकला है वो थर्टी टू पी और ट्वेंटी वन क्यू के बराबर है, जबकि आपका जो मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस है उसका जो रेशियो है वो one sixty upon eighty four है, है ना, एट्टी फोर है। अब यहाँ पर क्या होगा, कैसे होगा, ध्यान से देखो। ट्वेंटी वन से ये जाएगा चार बार, चार से ये जाएगा सर चालीस बार, आठ से जाएगा चार बार, आठ से जाएगा पांच बार। तो यहाँ से P अपॉन Q की जो वैल्यू आएगी वो आएगी sir five by four, five by four. अब ये मानो कि मतलब ये जो चीज़ है ये पाँच है और ये जो चीज़ है ये चार है, यानी कि स्टिकर चिपका था पाँच का और आपने उसको दे दिया चार में, यानी कि आपने एक कम किया। हाँ सर, कहाँ से कम किया, पाँच से, तो वन बाय फाइव हो गया, यानी कि आपने ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट दिया होगा। कितने का डिस्काउंट दिया होगा आपने, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट दिया होगा। तो ये इस सवाल का सही जवाब है, ये इस सवाल का सही जवाब है। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं, क्लियर है? चलिए देख लो इसको एक बार आप। तो पहले तो हमने मार्क प्राइस, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस के बीच में एक रिलेशन बना के रख लिया, और फिर जो तीन सक्सेसिव डिस्काउंट दे रहे थे उसका मतलब है कि आप मार्क प्राइस पे दोगे, देने के बाद जो आएगा वो सेलिंग प्राइस आएगा, यानी कि यहाँ से भी हमें मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो मिल सकता है, वो हमने निकाल लिया, और वो जो रेशियो है वो हमने ऊपर वाले रेशियो के बराबर रखकर सॉल्व कर लिया जो भी हमारा अननोन था। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं सर इस सवाल की। अब आपसे बोला speed of a boat in still water is 12 kilometre and speed of stream is x kilometre. तो सिर्फ बोट की स्पीड 12 है, स्ट्रीम की स्पीड x है। If in travelling 270 kilometre up stream boat take 66 2 by three percent more time than travelling 270 kilometre down stream. सही बात है, डाउन स्ट्रीम में जो आपको समय लगता है उससे ज्यादा समय लगता है आपको अप स्ट्रीम में, सेम डिस्टेंस होगा तो भी। Then find the value of x, आपको एक्स किलो निकालनी है। तो यहाँ पर अप्रोच कैसे करेंगे ध्यान से देखो, यहाँ पर अप्रोच कैसे करेंगे ध्यान से देखो। मैंने यहाँ पर लिखा डाउन स्ट्रीम, यहाँ पर लिखा मैंने अप स्ट्रीम, और यहाँ मैंने लिखा टाइम, यहाँ मैंने लिखा टाइम। अब टाइम के बारे में क्या जानकारी है ध्यान से देखो, टाइम के बारे में क्या जानकारी है ध्यान से देखो। आपसे बोल रहा है sixty six two by three percent आप ज्यादा टाइम ले रहे हो। सिक्सटी सिक्स टू बाई थ्री का मतलब होता है टू बाई थ्री आप ज्यादा ले रहे हो, यानी कि अगर आपको तीन यूनिट समय लग रहा होगा तो आप दो यूनिट ज्यादा ले रहे होगे। ज्यादा कहाँ लोगे, अप स्ट्रीम में ज्यादा लोगे। तो यानी कि डाउन स्ट्रीम में अगर आपको तीन यूनिट लग रहा होगा तो आप अप स्ट्रीम में आपको कितना टाइम लगेगा सर, पांच लगेगा।
हाँ या ना, कोई दिक्कत? अच्छा, आप डिस्टेंस तो दोनों जगह सेम ही ट्रेवल कर रहे हो, तो डिस्टेंस तो कांस्टेंट हो गया। अगर डिस्टेंस कांस्टेंट हो गया तो स्पीड और टाइम का रेशियो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो स्पीड का रेशियो कितना हो जाएगा सर, फाइव इज टू थ्री हो जाएगा। अब ये जो रेशियो है ये स्पीड का कौन सा स्पीड है, ये b plus s upon b minus s का रेशियो है, जो कि कितना दिया आपको फाइव बाई थ्री दिया गया, जो कि आपको कितना दिया है फाइव बाई थ्री दिया है। तो क्या आप यहां से b बाई एस निकाल सकते हो? हाँ निकाल सकते हो। तो ये कितना होगा सर, ये एट बाय टू यानी कि फोर बाय वन होगा। अब b की वैल्यू कितनी है सर, b की वैल्यू बारह है और s की वैल्यू x है, और ये कितना है सर फोर और वन, तो चार की वैल्यू अगर बारह यानी तीन गुना हो रहा है तो इसका तीन गुना करेंगे, यानी कि x की जो वैल्यू है वो कितनी आएगी सर, थ्री किलोमीटर पर आवर। तो ये इस सवाल का सही जवाब आएगा। ठीक है, शानदार सवाल है, देखो आप इसको। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, इसको यहाँ से हटाते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास में कुछ क्वाड्रेटिक इक्वेशन के सवाल आ गए हैं, उनको सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो क्या सवाल हैं आपको मालूम है कि आपको दो क्वाड्रेटिक इक्वेशन देगा, दो समीकरण देगा, एक x में देगा एक y में देगा। आपको दोनों x की वैल्यू दोनों y की वैल्यूज को निकाल कर आपस में कंपेयर करना है और बताना है इनमें से कौन सा रिलेशन होता है। ठीक है ना, चलिए तो देखते हैं सवाल कैसे कैसे आए हैं भैया, तेजी से करेंगे। X square minus eight x plus fifteen is equal to zero, two y square minus seven y plus five is equal to zero. आपको बताना है कि x और y में क्या रिलेशन है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, ध्यान से देखो। अगर हम इसकी बात करें तो हम ये बोल सकते हैं कि सर माइनस का पाँच और माइनस का तीन जोड़ने पे माइनस का आठ आएगा, मल्टीप्लाई करने पे प्लस का फिफ्टीन आएगा। सेटिस्फाई कर रहा है, हाँ, तो साइन चेंज कर दो। और एक्स स्क्वायर का कोई कोफिशिएंट नहीं है तो यही हमारी एक्स की वैल्यूज हो जाएंगी, यही हमारी एक्स की वैल्यूज हो जाएंगी। ठीक है सर, इसकी बात करते हैं सर, हमें दिख रहा है साफ साफ कि माइनस पाँच और माइनस दो को जोड़ेंगे तो माइनस का सात आएगा, मल्टीप्लाई करने पे प्लस का दस आएगा। ये सेटिस्फाई कर रहा है इसको, हाँ कर रहा है सर। तो आप क्या करो, साइन चेंज कर दो पहली बात। उसके बाद वाई स्क्वायर क्या कॉफिशिएंट है उससे इसको डिवाइड करना ना भूलें, तो आपके पास में आएगा सर टू पॉइंट फाइव और वन। आपको इसको कंपेयर करना है, ये आपकी वाई की वैल्यूज है। अब आपको एक्स और वाई में रिलेशन बताना है। फाइव जो है वो इन दोनों से बड़ा है, थ्री जो है वो भी इन दोनों से बड़ा है, यानी कि एक्स जो है वो वाई से बड़ा है, एक्स जो है वो वाई से बड़ा है। तो ये इस सवाल का सही जवाब आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमें ज़्यादा समय नहीं देना है, हमें यहाँ पर स्पीड में आगे बढ़ना है। ठीक है, तो यहाँ तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपसे बोला two x square plus x minus twenty eight is equal to zero, two y square minus twenty three y plus fifty six is equal to zero. आपसे बोल रहा है कि एक्स और वाई में क्या रिलेशन है। ठीक है ना, तो टू इंटू ट्वेंटी एट कितना होता है सर, फिफ्टी सिक्स, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर बोलेंगे सर यहाँ पर अगर आठ में से सात जाएगा तभी एक आएगा, क्योंकि हमें एक चाहिए एल्जेब्रिक सम, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का फिफ्टी सिक्स बनेगा। हाँ, मतलब ये नंबर इसको सेटिस्फाई कर रहा है, जी हाँ, तो साइन चेंज कर दो आप। उसके बाद एक्स स्क्वायर का कोई कॉफिशिएंट है, हाँ है, तो उससे डिवाइड कर दो, तो ये आ जाएगा सर माइनस का फोर, ये आ जाएगा सर प्लस का थ्री पॉइंट फाइव। तो ये आपके पास में क्या आ जाएगा सर, एक्स। अब क्या करेंगे, कैसे करेंगे, देखो टू इंटू फिफ्टी सिक्स कितना होगा सर आपके पास में, एक सौ बारह हो जाएगा, <coughs> एक सौ बारह हो जाएगा, है ना। और आपको चाहिए सर तेईस, है ना, आपको चाहिए सर तेईस, तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, सोलह और सात, तो सोलह और सात माइनस माइनस होगा तो जोड़ने पे माइनस का तेईस बन जाएगा, मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा आपका टू इंटू फिफ्टी सिक्स, है ना। ठीक है सर, तो पहले साइन चेंज कर दो, उसके बाद वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट उससे डिवाइड कर दो, तो यहाँ पर आएगा सर आठ, यहाँ पर आएगा सर थ्री पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर आपके पास में y की वैल्यूज आ गई। आपको x और y में कंपैरिजन करना है। ये जो माइनस वाला है वो इन दोनों से छोटा है, ठीक है, और 3.5 जो है वो इससे भी छोटा है और इसके बराबर है, ठीक है, यानी कि x जो है वो y से छोटा और बराबर है, x जो है y से छोटा और बराबर है, यानी कि डी ऑप्शन जो होगा इसका सही जवाब होगा, डी ऑप्शन जो होगा वो इसका सही जवाब होगा, ठीक है। तो फटाफट आगे बढ़ेंगे, फटाफट आगे बढ़ेंगे, एक बार देख लो आप, कोई दिक्कत तो नहीं है आपको, है ना। ये शॉर्टकट्स मैं आपको बता चुका हूँ, है ना, रेगुलर क्लासेस में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं सर इस सवाल की, two x square minus seven x minus sixty is equal to zero, three y square plus thirteen y plus four is equal to zero. आपको एक्स और वाई में रिलेशन बताना है। तो ये हो रहा है सर आपका एक सौ बीस, <coughs> ये हो रहा है सर आपका एक सौ बीस, तो पंद्रह और आठ, ठीक है सर, पंद्रह और आठ। तो यहाँ पर हमें पता है कि सर पंद्रह और आठ, माइनस पंद्रह प्लस आठ करेंगे तो माइनस का सेवन आएगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ बीस आएगा, ठीक है। सेटिस्फाई कर रहा है इसको, हाँ कर रहा है, तो साइन चेंज कर दो और एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से डिवाइड कर दो, तो ये आ जाएगा सर साढ़े सात और ये आ जाएगा सर माइनस का चार। तो ये आपके पास में एक्स की वैल्यूज़ आ जाएंगी। अब अपन आते हैं इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर कितना हो रहा है, बारह हो रहा है, यानी कि बारह और एक जोड़ने पे तेरह, मल्टीप्लाई करने पे बारह, साइन चेंज कर दो और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट से डिवाइड कर दो, तो यहाँ पर माइनस का चार हो जाएगा और यहाँ पर माइनस का पॉइंट थ्री थ्री हो जाएगा। ये आपके पास में y की वैल्यूज आ गई। अब आपको यहाँ पर इसको कंपेयर करना है, तो 7.5 जो है वो इन दोनों से बड़ा है, ठीक है, और माइनस फोर जो है वो इसके बराबर है, ठीक है, और माइनस फोर जो है वो इससे छोटा है, सॉरी इससे इससे छोटा है, हाँ ठीक है ना, माइनस फोर जो है वो इससे छोटा है, ठीक है। तो इस केस में ये ऑपोजिट साइन आ गया, ऑपोजिट, तो ऑपोजिट साइन जैसे भी आते हैं हम बोल देते हैं भैया रिलेशन नहीं हो पाएगा, ठीक है, रिलेशन नहीं हो पाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी। चलें बेटा आगे बढ़े। भाई 7.5 जो है वो इससे बड़ा है और माइनस फोर जो है वो इससे छोटा है, तो एक बार एक्स की वैल्यू बड़ी आ रही है, एक बार एक्स की वैल्यू छोटी आ रही है, इसका मतलब रिलेशन कैन not be establish, ठीक है। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। अब आपके पास में आ गया x square minus seventeen x minus eighty four और y square plus four y minus one one seven is equal to zero. आपको बताना है एक्स और वाई में क्या रिलेशन होगा। तो इक्कीस और चार है ना, यहाँ से क्या पता चल रहा है अपने को, इक्कीस और चार, तो माइनस का इक्कीस और प्लस का चार जोड़ेंगे तो माइनस का सत्रह, मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का एट्टी फोर, ठीक है। तो साइन चेंज करो इसका, और एक्स स्क्वायर का कोई कोफिशिएंट नहीं है तो यही हमारे रूट्स हो गए।
यही हमारे रूट्स हो गए। इसकी बात करते हैं, यहाँ पर हमें क्या चाहिए सर, वन वन सेवन चाहिए, है ना, वन वन सेवन चाहिए। तो नाइन वन ज़ा नाइन, ठीक है ना, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तेरह और नौ का डिफरेंस चार होता है क्या, हाँ होता है। यानी कि तेरह में से जब नौ जाएगा, तेरह में से जब नौ जाएगा तो चार बचेगा, हाँ बचेगा, और इनका मल्टीप्लिकेशन माइनस का वन वन सेवन देगा ही देगा। तो ये आपके इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो पहले तो इसका साइन चेंज कर दो, वाई स्क्वायर का कोई कोफिशिएंट है नहीं, तो यही आपके रूट्स हो जाएंगे, यही आपके रूट्स हो जाएंगे। अब आपको एक्स और वाई में क्या बताना है सर, रिलेशन बताना है। प्लस का ट्वेंटी वन जो है वो इन दोनों से बड़ा है, माइनस का फोर जो है वो इससे जो है बड़ा है और इससे जो है छोटा है। यानी कि जैसे ये साइन आया हमने कहा भैया ये रिश्ता नहीं हो पाएगा, हमने कहा ये रिश्ता नहीं हो पाएगा, ठीक है, और रिलेशन कैन not be establish, ठीक है ना। तो माइनस फोर जो है वो नौ से छोटा है और इक्कीस जो है वो बड़ा है, तो एक बार एक्स की वैल्यू छोटी आ रही है और एक बार बड़ी आ रही है, तो रिलेशन कैन not be establish, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। वैसे भी जो साइन वाला मेथड है कि इसकी एक वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव है, इसकी भी <coughs> एक वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव है, तो इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव से बड़ा होगा और इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव से बड़ा होगा, तो एक बार एक्स बड़ा होगा एक बार वाई बड़ा होगा, तो कैसे चलेगा ऐसा, ठीक है। तो ये भी आप कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आपके पास में सवाल आ गया कि sir x square is equal to nine का स्क्वायर लिखा हुआ है और y माइनस एट का जो स्क्वायर है वो नाइन के बराबर है। ये मैं आपको दे रहा हूँ खुद से करने के लिए, ठीक है, ये आपको खुद से करना है और इसका जो आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में भेजना है, है ना, कमेंट बॉक्स में इसको आपको भेजना है, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, हाँ या ना, ठीक है। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में भेजना है कि इसमें क्या रिलेशन होने वाला है, ठीक है। एक बार ध्यान से देख लो आप, x square is equal to nine का स्क्वायर, वाई माइनस एट का square is equal to nine, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं सर यहाँ पर ये हमारे पास में एक सवाल आ गया है, ये आधारित है आपका टेबुलर टेबुलर डीआई पर। तो सवाल क्या है सर यहाँ पर देखते हैं। आपसे बोला given below table shows total three types of items, items बोले तो A B C sold by store on five days of a week. तो हफ्ते में जो पाँच दिन है उसमें आप ये तीन आइटम्स बेच रहे हैं, ठीक है। दिन कौन से दिए हैं एक बार देख लेते हैं। दिन आपको दिए हैं मंडे से लेकर फ्राइडे तक, है ना, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday. तो आप अलग अलग दिन में item A, item B, item C कितना कितना बेच रहे हैं वो आपको दिया गया है। आइटम ए की तो एग्जैक्ट वैल्यू दी गई है, बट आइटम बी और आइटम सी की वैल्यू परसेंटेज में दी गई है, ठीक है ना। अच्छा, तो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि table also shows total type A items sold by store and percentage of items B and item C sold by store. Read the data carefully and answer the following question. ठीक है sir. Note only three types of items sold by the store, यानी कि सिर्फ और सिर्फ इन तीन आइटम्स को ही बेच रहे हैं, इसके अलावा कोई चौथा आइटम नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो चीज़ आपको परसेंटेज में दी गई है उससे आप ये पता लगा सकते हो कि अगर ये 32 परसेंट और ये 20 परसेंट यानी कि ये 52 परसेंट है, तो अगर ये 52 परसेंट है तो ये जो है होगा ये 48 परसेंट होगा, क्योंकि आपके पास तीन ही आइटम्स हैं, यानी कि टोटल 100 परसेंट में से 32 परसेंट और 20 परसेंट तो ये रहा, यानी 52 ये हो गया, तो यानी कि ये कितना होगा, 48 होगा। तो इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे फ़ायदा ये होगा कि अगर हमें ये पता है कि ये 48 परसेंट है तो 48 और 48 परसेंट की वैल्यू पता है तो हम 32 परसेंट और 20 परसेंट की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। बात समझ में आ रही है आपको? ठीक है सर। चलिए, तो यहां से अपना पहला काम ये होगा कि हमें ये आइटम्स के बारे में इनकी जो संख्या है वो पता होनी चाहिए। <coughs> तो क्या करेंगे, कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। तो हम यहां पर इसको सॉल्व कर लेते हैं भाई, आ जाओ। तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, तो यहां पर आ जाते हैं और यहां पर अपन लिख देते हैं भैया। तो ये आपका मंडे, ट्यूसडे, वेनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे। फिर बात करते हैं सर यहाँ पर आइटम ए बी सी, तो यहाँ पर अपन बात करते हैं, तो ये आइटम ए है, ये आइटम बी है और ये आइटम सी है। अब आइटम ए जो है वो कितना है सर, 240 320, 240 320 और 420 360, 420 360 और 340 340, ये हो गया। अब आपको क्या करना है सर, 32 और 20 परसेंट आपको ये दिया गया है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, वैसे लिखने की जरूरत नहीं है, अपन यहाँ पर ऐसे करते जाएंगे। तो अपन ये बोलेंगे सर 32 और 20 कितना हो गया सर आपके पास में, 32 और 20 आपके पास में 52 परसेंट हो गया, ठीक है सर। तो यहाँ पर क्या हो रहा है सर, यहाँ पर आपके पास में ये कितना होगा सर, 48 परसेंट होगा। तो 48 परसेंट जो है वो किसके बराबर है सर, 240 के बराबर है। तो यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि फाइव टाइम्स हो रहा है, ये फाइव टाइम्स हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? इसका फाइव टाइम्स करोगे तो ये आएगा, हाँ आएगा। इसका मतलब बत्तीस का और बीस का भी फाइव टाइम्स कर दो, तो बत्तीस का फाइव टाइम्स करोगे तो एक सौ साठ आएगा और ये आएगा आपका सौ। तो ये आपने आइटम्स निकाल दिए बी और सी के मंडे के दिन जो उसने बेचे हैं, ठीक है ना। उसके बाद फिर क्या बोल रहे हैं, ट्यूसडे में आ जाइए, फोर्टी एट और बारह कितना हो गया, साठ परसेंट हो गया, यानी कि ये चालीस परसेंट है। तो ये अगर ये चालीस परसेंट है, अगर ये चालीस परसेंट है, ध्यान से देखना मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर ये आपका चालीस परसेंट है तो चालीस परसेंट की जो वैल्यू है वो तीन सौ बीस है, यानी कि ये साफ साफ दिख रहा है कि ये एट टाइम्स है, एट टाइम्स है, तो इन सब का भी एट टाइम्स कर देते हैं। तो फोर्टी एट इंटू एट होगा और ट्वेल्व इंटू एट होगा, तो ट्वेल्व इंटू एट जो होगा वो तो नाइन्टी सिक्स हो जाएगा <coughs> और फोर्टी एट इंटू एट करना है ना, फोर्टी एट इंटू एट करना है, तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर हो जाएगा, छः बचेगा, एट फोर ज़ा थर्टी टू और छः थर्टी एट हो जाएगा, यानी कि थ्री एट्टी फोर हो जाएगा। तो ये आपके पास में कितना आएगा सर, थ्री एट्टी फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये काम आपका खत्म हो गया। उसके बाद फिर आते हैं नेक्स्ट पे, तो यहाँ पर फोर्टी फाइव और ट्वेंटी सिक्सटी फाइव हो गया, यानी कि थर्टी फाइव परसेंट होगा, है ना, ये थर्टी फाइव परसेंट होगा। तो इसको यहाँ से हटाते हैं, क्या बोल रहे हैं सर, 45 और 20 65 हो गया, तो बच्चा कितना सर 35% हो गया। तो 35% कितना है सर आपका 420 है, ठीक है ना, 420 है। अच्छा 7 से इसको कैंसिल करेंगे तो 5% आ जाएगा, और 7 से कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा आपके पास में कितना, 60 आ जाएगा। यानी कि यहाँ से ये 12 टाइम्स हो रहा है, ये कितना हो रहा है सर, 12 टाइम्स हो रहा है। तो 45 इंटू ट्वेल्व करेंगे, है ना, 45 इंटू ट्वेल्व करेंगे, एक चीज़ आ जाएगी। और उसके बाद फिर क्या बोल रहे हैं, 20 इंटू ट्वेल्व करेंगे, है ना, 20 इंटू ट्वेल्व करेंगे तो ये आ जाएगा सर 240, ये 240 आ जाएगा, यहाँ लिख देते हैं 240। और 45 इंटू टेन करेंगे तो 450 होगा, और 45 इंटू टू करेंगे तो 90 होगा, तो ये 540 आ जाएगा। <coughs> ठीक है, थर्सडे को आते हैं। थर्सडे को अपने पास कितना है, 360 इधर दिया है, ये 56 और ट्वेंटी यानी कि 76, यानी कि आपके पास कितना बचेगा, 24, 24। तो यहाँ से इसको हटाते हैं, तो आप ये बोलोगे सर 24% जो है वो 360 के बराबर है, यानी कि इसमें अगर आप 15 मल्टीप्लाई करोगे तो 24 का आधा कितना होता है, 12 जोड़ोगे 36 और एक जीरो लग गया, यानी कि 15 टाइम्स हो रहा है, 15 टाइम्स हो रहा है। तो 15 टाइम्स हो रहा है, इसका मतलब 56 को 56 को 15 से मल्टीप्लाई करोगे, यानी कि इसमें 28 जोड़ दो, ठीक है, ये 14 हो गया, 5 2 7 8 हो गया, 840 हो जाएगा, यानी कि ये वैल्यू 840 आ जाएगी। और उसके बाद फिर क्या बोल रहा है, उसके बाद आपके पास में 20 है, है ना, उसके बाद आपके पास में कितना है, 20 है, तो 20 में आप लोगों को क्या मल्टीप्लाई करना है, 15 मल्टीप्लाई करना है, तो 20 इंटू पंद्रह करेंगे तो ये 300 हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, है ना, 20 इंटू पंद्रह यही करना है ना, तो ये 300 हो जाएगा। ठीक है सर, ये 22 और ये 10 यानी कि 32, 32 यानी कि ये 68 हो जाएगा। <coughs> ठीक है ना, 68 हो जाएगा। तो 68 की वैल्यू कितनी है भाई साहब, 68% की जो वैल्यू है वो 340 है। तो ये साफ साफ दिख रहा है कि ये 5 टाइम्स हो रहा है। अगर ये 5 टाइम्स हो रहा है तो इसका 5 टाइम्स करेंगे तो 110 और 50, है ना, तो ये हो जाएगा 110 और 50, ये हो जाएगा। तो ये अपने पास में कितने कितने आइटम्स ए बी सी के कौन कौन से दिन आपने बेचे हैं वो आपको पता चल चुका है। ये आ गया तो इसके बाद कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको आपको थोड़ा सा सही से निकालना है, है ना, इसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए। अगर आपने इसमें गलती कर दी तो फिर आपके सारे आंसर्स गलत हो जाएंगे। आ जाते हैं, आप देखते हैं सवालों में क्या क्या दिया हुआ है। तो हमने देखा यहाँ पर सवाल में लिखा हुआ है total items sold by store B on Monday and Friday together. तो बी का देखना है आपको फ्राइडे और मंडे, ठीक है, are what percentage less than, what percentage less than, less than item sold by store C on Wednesday and Thursday. C का कहाँ देखना है सर, वेनेसडे और थर्सडे, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। तो बी पे देख लेते हैं फ्राइडे और मंडे, बी पर देख लेते हैं फ्राइडे और मंडे। तो कलर यहाँ से चेंज करते हैं भैया। तो बी का कहाँ देखना है सर, मंडे देखना है और फ्राइडे देखना है। तो ये कितना हो जाएगा सर, 270 हो जाएगा। तो ये आपके पास में 270 है। और सी का देखना है वेनसडे थर्सडे, सी का वेनसडे थर्सडे, सी का वेनसडे ये रहा और थर्सडे ये रहा, तो ये 540 हो गया। ठीक है, ये कितना हो गया सर, 540 हो गया। तो 270 540 से 270 कम है और यहाँ पर इसको कंपेयर करना है 540 से इंटू हंड्रेड, तो ये आ जाएगा सर आपका 50%, ये आ जाएगा सर 50%। ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से इसमें कोई दिक्कत तो है नहीं। एक बार डेटा कलेक्ट कर लिया, सही सही कर लिया, तो फिर सवालों के आंसर अपने आप फटाफट आने लगेंगे। ठीक है, तो total item sold by store B on Monday and Friday together, यानी कि इतना, are what percentage less than total item sold by C on Wednesday and Thursday, ये आपको करना था। ठीक है बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं और इसको हटाते हैं। अब बात करते हैं इस सवाल की। इस सवाल की आपसे बोला find the difference between average number of items sold by store B on Tuesday and Thursday and average number of items sold by store A on Thursday and Friday। यानी कि आपको ये बताना है कि B ने B ने ट्यूसडे और थर्सडे को ट्यूसडे और थर्सडे को जो एवरेज नंबर ऑफ आइटम्स बेचे हैं, है ना, B ने ट्यूसडे एंड थर्सडे को जो एवरेज नंबर ऑफ आइटम्स बेचे हैं और A ने जो थर्सडे और फ्राइडे को जो एवरेज नंबर ऑफ आइटम्स बेचे हैं उसका क्या बताना है सर, आपको डिफरेंस बताना है। तो बड़े में से छोटे को माइनस करना है। तो बी में जाएंगे ट्यूसडे और थर्सडे देखेंगे, बी में जाएंगे ट्यूसडे और थर्सडे देखेंगे, यानी कि अपने को ये देखना है और ये देखना है। तो ये कितना हो जाएगा सर, चार हो जाएगा, आठ चार बारह हो जाएगा और आठ तीन ग्यारह बारह हो जाएगा। ठीक है ना, यही होगा, है ना, आठ तीन ग्यारह ग्यारह सौ हो गया और ये एक सौ बीस हो गया, तो बारह सौ बीस और ये चार हो गया, ठीक है, बारह सौ चौबीस। ठीक है, तो ये बारह सौ चौबीस अपॉन दो यानी कि कितना होगा सर, सिक्स वन टू, ये आ गया आपके पास में। थर्सडे और फ्राइडे ए जाना है, तो थर्सडे और फ्राइडे ए जाना है, अपन को यहाँ पर बी पे जाना था ना, अपन बी पे गए ना, ठीक है। थर्सडे और फ्राइडे कहाँ जाना है अपने को, थर्सडे और फ्राइडे अपने को ए पे जाना है, तो थर्सडे और फ्राइडे ए पर जाना है, यानी कि थर्सडे और फ्राइडे ए पे जाना है, यानी कि कितना हो जाएगा सर, ये आपका सात सौ हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा सर, सात सौ हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बताना है अपने को, डिफरेंस ही बताना है ना, फाइंड द डिफरेंस बिटवीन। अच्छा यहाँ पर आपके पास कितना था, सात सौ था, इसका एवरेज नहीं लिया ना अपन ने, इसको दो से डिवाइड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सर, साढ़े तीन सौ हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा सर, साढ़े तीन सौ हो जाएगा। तो यहाँ पर जो डिफरेंस आएगा वो कितना आएगा, दो और ये छः, ठीक है ना, ये दो आएगा और ग्यारह में से पाँच जाएगा तो छः बचेगा और पाँच में से तीन जाएगा तो दो बचेगा, two sixty two, two sixty two यानी कि सी ऑप्शन, टू सिक्सटी टू यानी कि सी ऑप्शन। तो बी पे जाना था ट्यूसडे थर्सडे का एवरेज, ए पे जाना था थर्सडे फ्राइडे का एवरेज, तो यहाँ पर एवरेज आ रहा है सिक्स वन टू, यहाँ पर एवरेज आ रहा है साढ़े तीन सौ, इसका डिफरेंस बताना था बस, और कुछ भी नहीं बताना था, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, इसको यहाँ से हटाते हैं। अब बात करते हैं इस सवाल की। If total items sold by store B on Sunday Total item sold by store B on Sunday is 25% more than that sold on Thursday. अच्छा, तो if total item sold by store B on Sunday, अच्छा तो यहाँ पर संडे दिया नहीं है, है ना, यहाँ पर फ्राइडे तक ही गए यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, संडे का कंपैरिजन किया है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है भैया, बी के बारे में बात हो रही है कि जो संडे को उसने बेचा है, है ना, total item sold by store B on Sunday is 25% more than that sold on Thursday and total item sold by C on Sunday is 300% more than that sold on Friday. अच्छा, तो <clears throat> यहां तक पहले पढ़ लो, यहां तक पहले पढ़ लो तो आपको समझ में आएगा कि total item sold by store B on Sunday is 25% more than that sold on Thursday. यानी कि बी की बात हो रही है, बी की बात हो रही है कि बी ने थर्सडे को जो बेचे हैं उससे 25% ज़्यादा यहाँ बेचा, यानी कि यहाँ चार आइटम बेचा होगा तो यहाँ पर पांच बेचा होगा, ऐसा बोल रहा है, है ना। तो अपन देख लेते हैं बी ने थर्सडे को कितना बेचा है। बी ने थर्सडे को बेचा है 840, तो यानी कि ये जो वैल्यू है ये 840 है, यानी कि ये फोर टू ज़ा फोर वन ज़ा और ये जीरो, यानी कि इसमें टू वन जीरो मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, तो ये 1050 हो जाएगा। ठीक है सर, ये आ गया आपके पास में। उसके बाद फिर क्या बोल रहा है, उसके बाद फिर वो बोल रहा है and total item sold by C on Sunday. अब सी की बात हो रही है, C on Sunday is 300% more than that sold on Friday. C का फ्राइडे से कंपैरिजन करना है। अच्छा, यहां से क्या बोला, 300% मोर, इससे 300 300% मोर का मतलब ये होता है कि अगर ये एक होगा तो ये चार हो जाएगा। आप देखो ना, ये इससे कितना ज्यादा है, तीन ज्यादा है, कंपेयर किससे होगा, एक से इंटू हंड्रेड कर देंगे, यानी कि ये इससे 300% ज्यादा है। तो 300% ज्यादा होने का मतलब होता है कि चार गुना हो गया, 200% ज्यादा होने का मतलब होता है कि तीन गुना हो गया, ऐसा इसका मतलब होता है। तो अगर यहाँ पर ये जो चीज है ये इससे 300% ज्यादा है, तो अगर ये एक होगा तो ये चार हो जाएगा, ये इसका मतलब है। तो आपने बोला सी का फ्राइडे का कितना है भैया, सी का फ्राइडे का कितना है, सी का फ्राइडे 50 है, तो सी का फ्राइडे अगर 50 है यानी एक की वैल्यू 50 है तो चार की वैल्यू तो 200 ही होगी। ठीक है सर, अब आपसे बोला क्या वो देख लो, then find the total number of items sold by B and C on Sunday, B and C on Sunday, यानी कि आपको इसका और इसका टोटल बताना था, ठीक है ना। तो ये तो कितना होगा, 1250 हो जाएगा, है ना, 1250 हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आएगा सर, 1250। ठीक है, तो सिंपल था, ठीक है, सिंपल सवाल था, ठीक है। <clears throat> कोई दिक्कत कोई परेशानी, आपको स्टोर बी और स्टोर सी का संडे का डेटा आ, निकालने के लिए यहाँ पर बोला गया था और उसका रिलेशन आपको दिया गया था किसी दूसरे दिन के साथ में, आपने वो वैल्यू निकाल ली, उसके बाद फिर उसका सम पूछा था और कुछ भी नहीं पूछा था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट सवाल पर चर्चा करते हैं। यहाँ पर क्या बोल रहा है, total items sold by store C, total item sold by store C on Wednesday. तो सी का वेनेसडे देखना है, सी का वेनेसडे देखना है 240 है ना, सी का वेनेसडे देखना है जो कि 240 है। Is what percentage more than, is what percentage more than More than total item sold by store C on Monday and Tuesday together. C का ही देखना है, बट कौन सा देखना है, मंडे और ट्यूसडे देखना है। तो सी का मंडे और ट्यूसडे, सी का मंडे और ट्यूसडे 196, तो ये हो जाएगा सर 196। तो इसमें चार जोड़ेंगे 200 और 40 जोड़ेंगे तो यानी कि 44 अपॉन कितना 196 इंटू हंड्रेड। इसको सॉल्व करना है, इसको सॉल्व करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर अपन सॉल्व करेंगे इसको ध्यान से देखेंगे अपन, तो अगर हम चार से इसको कैंसिल करें तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर नाइन ज़ा, है ना, यहाँ पर ग्यारह हो गया, ठीक है ना। अच्छा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सर, ये ग्यारह सौ अपॉन फोर्टी नाइन हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ आप ये बताओ मुझे, एक चीज़ मुझे बताओ कि forty nine, forty nine into two करोगे तो कितना हो जाएगा, नाइन्टी एट हो जाएगा। तो यहाँ पर नाइन्टी एट जब आएगा तो यहाँ कितना बचेगा सर आपके पास में, बारह बचेगा, तो ये एक सौ बीस हो जाएगा। फिर भी आप टू सी जाओगे, है ना, फिर भी 98 आएगा, यानी कि 22 समथिंग होने वाला है। तो 22 समथिंग होने वाला है, तो इसका मतलब है कि इसका जो आंसर होगा वो सी होगा। तो बस इससे ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं थी, यहाँ पर टाइम बचा लेना आपको, ठीक है ना। <clears throat> यहाँ पर आपको टाइम इस तरह से बचाना है कि आप एग्जैक्ट कैलकुलेशन मत करो, आप ये देख लो यार 49 इंटू टू करेंगे तो कितना हो जाएगा, 98 हो जाएगा। तो 98 अगर इसमें से कम भी होगा तो 10 और 2 12, यानी कि 120 हो जाएगा। अब 120, अब इसको फिर से 2 से तो मल्टीप्लाई करेंगे ना, 3 से तो जा नहीं सकते, ऊपर चले जाओगे आप, ऊपर मतलब <laughs> वैल्यू ऊपर चली जाएगी, तो फिर से 22 पॉइंट समथिंग ही आने वाला है इसका आंसर। तो इस तरह से आप अपने आंसर को जल्दी मार्क कर सकते हो। हाँ, अगर इसमें सारे ऑप्शन 22 पॉइंट समथिंग होते हैं तो थोड़ा सा आपको एग्जैक्टली सॉल्व करना पड़ता, बट यहाँ पर आप इसका टाइम बचा सकते हो इस तरह से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये इसका आखिरी सवाल है। आपसे क्या बोल रहा है, find the ratio between, find the ratio between total item sold by store A on Monday to total item sold by store C on Thursday. तो ये तो बड़ा आसान हो गया। तो ए का मंडे देखना है, ए का मंडे देखना है 240, ठीक है, और सी का थर्सडे देखना है, सी का थर्सडे देखना है, सी का थर्सडे यानी कि 300, तो ये आ गया सर आपके पास में 300। तो 12 से 20 टाइम्स, 12 से 25 टाइम्स, ठीक है ना, 5 से 4 टाइम्स, 5 से 5 टाइम्स, तो फोर इस टू फाइव आएगा। फोर इस टू फाइव यानी कि आपके पास में जो पहला ऑप्शन है वो इस सवाल का सही जवाब होगा, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं, पक्का। इसको एक बार देख लो, इसके बाद हमारा लास्ट 5 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। चलिए चलिए भैया, है ना, आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब अपने आखिरी के 5 सवाल हैं जो कि एक कैसलेट है, ठीक है ना। तो हमें ये एक बहुत बड़ा सा पैराग्राफ दिया है, इसको पढ़ना है अच्छे से और यहाँ से डेटा कलेक्ट करना है और फिर इस पर बेस्ड हमसे कुछ सवाल पूछे जाएंगे, वो हमें देखने हैं। तो पहले इसको पढ़ लेते हैं एक बार अच्छे से, है ना, पूरा एक बार में पढ़ लेते हैं। Given data shows total male and female employee in 3 companies in a seminar.
Read data carefully and answer the question. In annual seminar of three companies A, B and C, some male and female employees represent their companies. Average number of female employees who represent A and B is 420. Average है भाई साहब, एवरेज है, फीमेल है, कंपनी कौन सी है, ए और बी है, ठीक है sir. Total male employee in A and B is 1620। Total है, कौन है, मेल है, वैल्यू कितनी है 1620, ठीक है सर। तो यानी कि यहां से मुझे समझ में आता है, यहां से मुझे समझ में आता है कि यहां से लेकर यहां तक जो भी डेटा आपको दिया गया है, यहां से लेकर यहां तक जो भी डेटा दिया गया है, उससे आपको ये पता चल जाएगा कि ए और बी में टोटल मेल और टोटल फीमेल कितने हैं, है ना, क्योंकि वहां एवरेज दिया है तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो वहां पर फीमेल का टोटल आ जाएगा और यहां मेल का टोटल आपको दिया गया। अब आगे उसने क्या बोल दिया है कि number of female employee is two third and two fifth of male employee in A and B respectively. तो अब यहां पर ए और बी में जो मेल और फीमेल है उनके बीच में एक रिलेशन दे दिया गया है, तो इससे आपको एग्जैक्ट मेल और फीमेल पता चल जाएंगे ए और बी में। तो यहां से आपको एग्जैक्ट मेल और फीमेल के बारे में पता चल जाएगा ए और बी कंपनी में क्या क्या है। उसके बाद क्या बोल रहा है, उसके बाद ये बोल रहा है कि 25% more than total female employee, यहां से पढ़ना है अपने को, ठीक है, यहां तक आपको दिया है, इसको यहां से हटाते हैं। ये जो डेटा है यहां से आपको ए और बी के मेल और फीमेल पता चल जाएंगे। अब वो क्या बोल रहा है कि टोटल फीमेल एम्प्लॉय है ना, total female employee who represent C, यहां से सी के बारे में बात हो रही है, है ना। तीन कंपनी थी ए बी सी, तो ए और बी के बारे में ऊपर बातें चल रही थी, सी के बारे में यहां से शुरुआत हो रही है कि total female employee who represent C are 25% more than total female employee who represent A. तो ए में जो फीमेल है उससे 25% ज्यादा फीमेल है सी में, अच्छा, and total male employee who represent C are 33 1/3% more than total female employee who represent B, ठीक है सर। तो फीमेल एम्प्लॉय जो बी में है, फीमेल एम्प्लॉय जो बी में है उससे 33 1/3% ज्यादा एम्प्लॉय मेल एम्प्लॉय कहां पर है सर, सी में है, ठीक है सर, ठीक है सर। तो यहां पर हमें कुछ रिलेशन दिया गया है, अब इन रिलेशन का इस्तेमाल करके हम अपना एक डेटा तैयार करने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए तो अपन आ जाते हैं सर यहां पर, और यहां पर अपन अपना डेटा कलेक्ट करते हैं। तो हमने यहां पर ये बोला सर, यहां पर आपके पास में तीन कंपनीज हैं, ए बी और सी। यहां पर आपके पास में मेल फीमेल है, यहां भी मेल फीमेल है, यहां भी मेल फीमेल है। मैंने यहां पर बोल दिया सर मेल ए के और फीमेल ए के, आ, मेल बी के और फीमेल बी के, मेल सी के और फीमेल सी के, ऐसा हमने दे दिया। अब उसने यहां पर बोला है कि जो average number of female employee है who represent A and B is 420, यानी कि आपको फीमेल का जो डेटा है उसके बीच में एक रिलेशन दिया गया है कि एफ ए और एफ बी जो है इसका एवरेज 420 है, यानी कि इसका सम 840 हो जाएगा, है ना। आपको एवरेज दिया तो टोटल 840 हो जाएगा, डबल कर देंगे। उसके बाद फिर क्या बोल रहा है, मेल एम्प्लॉय ए और बी में कितने, 1620 है। तो मेल एम्प्लॉय जो है, मेल एम्प्लॉय जो है ए और बी में वो 1620 है। ये आपको यहाँ से समझ में आ जाता है, ठीक है सर। उसके बाद क्या बोल रहा है सर, रिलेशन दिया है। रिलेशन क्या दिया है सर, रिलेशन दिया है आपको यहाँ पर, रिलेशन यहाँ पर क्या दिया है आपको कि number of female employee, number of female employee is two third, two third के बाद of male employee in A और टू फिफ्थ का लिए बी, ऐसा बोल रहा है। तो फीमेल एम्प्लॉय जो है वो ए में कितनी है भैया, टू थर्ड ऑफ ए है, है ना, male two third of male employee in A है। तो हम ए पे कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं, वहां जो फीमेल है वो वहां के मेल के टू थर्ड के बराबर है, ठीक है ना, टू थर्ड के बराबर है। क्या मतलब है इसका, इसका मतलब ये हो गया कि यहां पर अगर दो मेल होंगे तो इसका टू थर्ड करेंगे, ठीक है ना। यहां पर एक मिनट रखें, क्या बोल रहा है, number of female employee is two third, two third of number of male employee, male employee in A. अच्छा, तो यानी कि यहां पर ये जो चीज होगी, अगर ये तीन होगी तो इसका टू थर्ड करेंगे तो यहां पर क्या आएगा सर, टू आएगा, ठीक है ना। ये इसका मतलब हो गया, है ना। Number of female employee is two third of male employee in A और टू फिफ्थ फीमेल के बारे में बात हो रही है, number of female employee is two fifth of male employee in B, male employee in B, यानी कि यहां पर अगर मेल फाइव होंगे तो इसका टू फिफ्थ करेंगे तो यहां पर फीमेल आ जाएंगे। ये ऐसा कुछ बोल रहा है। अब अपन यहां पर क्या करने वाले हैं, ध्यान से देखो। मैंने मान लिया कि ये आपका थ्री एक्स और ये टू एक्स होगा और ये आपका फाइव वाई और ये टू वाई होगा, ऐसा मान सकते हैं। तो हमें ये मालूम है, हमें ये मालूम है कि सर ये जो मेल है, आ, ये जो मेल है यहाँ पर, ठीक है, ये जो मेल है यहाँ पर थ्री एक्स और फाइव वाई, इसका टोटल सोलह सौ बीस है, है ना। तो यहाँ पर अपन लिख सकते हैं कि सर ये जो आपके पास में थ्री एक्स और फाइव वाई है, इसका टोटल आपके पास में सोलह सौ बीस है, और यहाँ पर जो फीमेल है टू एक्स और टू वाई, इसका टोटल आपके पास में आठ सौ चालीस है। तो हम यहाँ से ये बोल सकते हैं कि एक्स प्लस वाई जो होगा इस केस में वो चार सौ बीस होगा। हाँ सर, चार सौ बीस होगा, ठीक है ना। और इस केस में अपन ये बोल सकते हैं कि इस केस में यहाँ पर ये सोलह सौ बीस है, सोलह सौ बीस है, सोलह सौ बीस है। यहाँ पर मुझे लिखना था two x plus two y is equal to आठ सौ चालीस, टू से कैंसिल करेंगे तो वो चार सौ बीस हो जाएगा। अब अगर मैं इसमें तीन से मल्टीप्लाई कर दूं तो three x plus three y हो जाएगा, ठीक है ना, और ये कितना हो जाएगा सर, बारह सौ साठ। तो अब ये जो डेटा मेरे पास आया और ये जो डेटा मेरे पास में है, इसका डिफरेंस निकाल लेते हैं, इसका डिफरेंस निकाल लेते हैं। तो इसका डिफरेंस जब निकालेंगे, इसका डिफरेंस जब निकालेंगे तो थ्री एक्स कट जाएगा, हाँ सर, फाइव और थ्री का डिफरेंस कितना आएगा सर, टू वाई, तो यहाँ से टू वाई की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है सर। और यहाँ पर आपके पास में कितना आएगा, जीरो, यहाँ पर आएगा सर छः, ठीक है ना, और यहाँ पर आएगा तीन। तो यहाँ पर आपके पास में वाई की वैल्यू आ जाएगी 180, वाई की वैल्यू आ जाएगी 180। अगर वाई की वैल्यू 180 है तो एक्स की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं क्या? वाई की वैल्यू 180 है तो यानी कि एक्स की वैल्यू यहाँ से 240 होनी चाहिए। एक्स की वैल्यू कितनी होनी चाहिए सर? 240 होनी चाहिए। हाँ सर, अगर एक्स की वैल्यू 240 है तो ये जो वैल्यू है ये 720 हो जाएगी। हाँ सर, ठीक है ना। ये जो वैल्यू है ये 480 हो जाएगी। ठीक है सर। वाई की वैल्यू कितनी है सर? 180 है तो इसका 5 गुना करेंगे तो ये 900 हो जाएगा। हाँ सर, ये आपका 360 हो जाएगा। हाँ सर, तो यहाँ पर आपके पास में ए और बी में कितने मेल हैं कितने फीमेल हैं ये आपने पता लगा लिया। ठीक है, तो एक बार इस डेटा को देख लो। हमें यहाँ पर क्या बोला गया था? हमें बोला गया था कि ए में जो मेल है और बी में जो मेल है उसका टोटल 1620 है और फीमेल जो है ए और बी में उसका एवरेज 420 था, उसका टोटल 840 हो गया। फिर उसके बाद क्या बोल रहा है कि ए में जो फीमेल है वो मेल के 2/3 के बराबर है, बी में जो फीमेल है वो मेल के 2/5 के बराबर है। तो इस तरह से हमारे पास ये रिलेशन आ गया। फिर हमने यहाँ पर इन दोनों को कंबाइन करके हमने वैल्यू बता दी कि कितने मेल कितने फीमेल हैं ए और बी में। यहाँ तक आपका काम हो जाना चाहिए। ठीक है, अब अपन बात करते हैं कि यहाँ पर एक चीज़ बोली गई है कि भैया जो सी है, सी है यहाँ पर, यहाँ से पढ़ोगे आप तो आपको समझ में आएगा कि total female employee who represent C, total female employee who represent C are 25% more than total female employee who represent A. तो ए में जो फीमेल है, ए में जो फीमेल है, ए में जो फीमेल है उसका 25% इंक्रीज कर दो, तो इसका 25% इंक्रीज करोगे यानी कि इसका एक चौथा यानी कि 120 इंक्रीज कर दो, 480 प्लस 120 कितना हो जाएगा 600। तो यहाँ पर जो फीमेल आएंगी वो कितनी आएंगी सर 600। ठीक है ना, यही बोला गया है total female employee who represent C are 25% more than total female employee who represent A. अब आगे बढ़ते हैं, and total male employee who represent C. अब मेल एम्प्लॉय सी में देखने वाले हैं अपन, are 33 1/3% more than 33 1/3 यानी कि 1/3 मोर करना है than total female employee who represent B. तो फीमेल एम्प्लॉय बी में कितने हैं, फीमेल एम्प्लॉय कितने यहाँ पर 360 है। ठीक है ना, इसका 1/3 कितना होगा, इसका 1/3 होगा 120, इसमें इंक्रीज कर देंगे, इसमें इंक्रीज कर देंगे कितना हो जाएगा 480। तो यहाँ पर वैल्यू क्या आएगी सर 480, यहाँ पर वैल्यू क्या आएगी सर 480। कोई दिक्कत कोई परेशानी यहां तक, हाँ या ना? तो जो लिखा है उसके हिसाब से हमारा ये आंसर आ गया। ठीक है ना, तो एक बार आप इसको पहले एक बार अच्छे से देख लो, जल्दी से फटाफट अच्छे से पढ़ लो या स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, ये हो गया। और एक बार इसको अच्छे से देख लो कि सर यहां पर हमने क्या क्या किया है, तो वो जो वहां पर आपने स्क्रीनशॉट लिया होगा उसको एक बार पढ़ के इससे मैच करके देखो कि ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा। जल्दी से फटाफट जल्दी से मैच कर लिया बेटा, सब सही है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अब अपन सवालों पे आते हैं, ठीक है, अब अपन सवालों पे आते हैं, फटाफट सवालों को सॉल्व करेंगे। सवाल में क्या बोल रहा है भैया, total employees who represent A, total employees who represent A, तो कितने भैया total employees who represent A, सात चार ग्यारह यानी कि बारह सौ, तो ए को रिप्रेजेंट कर रहे हैं टोटल बारह सौ, ठीक है। Is what percentage more than total male employee who represent B, तो बी पे कहाँ जाना है सर, मेल, बी पे मेल कितने भैया नौ सौ, तो हमें बी पे जाना था, मेल देखना था जो कि नौ सौ है, और यहाँ पर टोटल देखना था, ए में टोटल देखना था। तो बारह सौ नौ से नौ सौ से कितना परसेंट ज़्यादा है सर, तीन सौ बटे नौ सौ इंटू हंड्रेड, यानी कि thirty three point three three percent, यानी कि आपका जो पहला ऑप्शन होगा वो इसका सही जवाब होगा, है ना। वन बाई थ्री हो रहा है ना, सीधी सीधी बात है। आप सोचे इसके जो टोटल एम्प्लॉय हैं वो इसके मेल एम्प्लॉय से कितने प्रतिशत ज़्यादा है। एक होता है ज़्यादा कम बताना, यानी डिफरेंस बता देता तीन सौ हो जाता, बट कितने प्रतिशत ज़्यादा है वो, यानी कि उसको कंपेयर करना पड़ेगा नौ सौ से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसको यहां से हटाते हैं। अब बात करते हैं सर इस सवाल की। आपसे क्या बोला, 25% percent of total female employee and 20% of total male employee who represent B and C together have MBA degree, यानी कि बी और सी में जो आपके पास में टोटल मेल एम्प्लॉय हैं उसका 20% और जो आपके फीमेल एम्प्लॉय हैं उसका 25% जो है उनके पास में एमबीए की डिग्री है। तो आपसे बोल रहा है find the total employee who do not have MBA degree, यानी कि बी और सी में किन के पास में एमबीए की डिग्री नहीं है। अब आप यहां पर क्या करोगे, देखो यहां पर आपका अप्रोच क्या होना चाहिए, ध्यान से देखो। यहां पर आप वो बोलोगे कि भाई ऐसा करो कि बी और सी पे, बी और सी पर जो भी मेल है उसका टोटल निकाल लो, हाँ सर, और उसका बोल रहा है कि 20 परसेंट के पास में क्या है सर, डिग्री है, इसका मतलब इसके 80 परसेंट के पास में डिग्री नहीं होगी, है ना, हाँ सर। और जो फीमेल है बी और सी में, बी और सी में जो आपके पास में फीमेल है उसका बोल रहा है कि 25 परसेंट के पास में है, यानी कि 75 परसेंट के पास में नहीं होगी, सीधी सी बात है, हाँ या ना, ठीक है सर। तो यहां पर हम क्या करेंगे सर, 80 परसेंट कितना हो जाएगा सर, फोर बाई फाइव हो जाएगा इंटू बी और सी के मेल, तो बी और सी के मेल, बी और सी के मेल, ये हो गया। तो ये कितना हो जाएगा सर आपका 900 और 480 यानी कि 1380। तो यहां पर अपन लिख देंगे सर 1380 प्लस ये थ्री बाई फाइव हो जाएगा, हाँ सर, या थ्री बाई फोर हो जाएगा, ठीक है, थ्री बाई फोर हो जाएगा। तो यहां पर आ जाएगा three by four into B plus C के फीमेल, बी प्लस सी के फीमेल, बी प्लस सी के फीमेल कितने भैया आपके पास में 960 है ना, 960। तो यहां पर अपन क्या करेंगे सर, 960 कर देंगे। अब इसको सॉल्व करते हैं सर, तो यहां से आपका क्या हो जाएगा सर, ये पांच से जाएगा सर, फाइव टू ज़ा, ठीक है, फाइव सेवन ज़ा, फाइव सिक्स ज़ा, चार से जाएगा सर ये 240 बार, ये आ जाएगा सर आपके पास में 720 और यहाँ पर फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ये एक सौ आठ तो एक सौ दस हो जाएगा, ठीक है सर। तो ये 1924 हो जाएगा, 1924 हो जाएगा, 1924 अच्छा ग्यारह सात अट्ठारह है ना, अट्ठारह सौ चौबीस हो जाएगा, अट्ठारह सौ चौबीस हो जाएगा, है ना, ग्यारह और सात अट्ठारह, अट्ठारह सौ चौबीस, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही जवाब होगा, ठीक है, सी ऑप्शन आपका सही जवाब होगा। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना था, अगर फीमेल बी और सी के 25% के पास में है डिग्री तो 75 के पास नहीं होगा, और अगर मेल 20% के पास में है बी और सी में डिग्री तो 80% के पास नहीं होगा। तो बस यही आपको कैलकुलेशन करना था, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको हटाते हैं। अब बात करते हैं सर इस सवाल की। आपसे क्या बोला, find the ratio between total male employee who represent B and C together. तो बी और सी में जो टोटल मेल है, बी और सी में जो टोटल मेल है, ठीक है, और total female employee who represent A and C, A और सी में जो टोटल फीमेल है, टोटल फीमेल है, इनको आपको इनके बीच में कंपैरिजन करके बताना है। तो आप क्या बोलोगे सर, बी और सी में मेल कितने भैया, बी और सी में मेल कितने, बी और सी में मेल है आपके पास में तेरह सौ अस्सी, ठीक है ना, तेरह सौ अस्सी। और यहाँ पर ए और सी में फीमेल कितनी है, ए और सी में फीमेल कितनी है, चार सौ अस्सी और छः सौ, यानी कि एक हज़ार अस्सी, ठीक है। तो यहाँ से एक एक जीरो कम हो जाएगा, टू सिक्स ज़ा और टू नाइन ज़ा, है ना, टू फाइव ज़ा, टू फोर ज़ा, थ्री टू ज़ा, थ्री थ्री ज़ा, और ये अट्ठारह, तो तेईस और अट्ठारह का रेशियो आना चाहिए, तेईस और अट्ठारह का रेशियो यानी कि सी ऑप्शन, यानी कि सी ऑप्शन, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की, सिंपल है, है ना। अपने को बी और सी में क्या देखना था सर, बी और सी में मेल देखना था, ए और सी में फीमेल देखना था, जो भी उसका डेटा था उसका रेशियो लेना था, ठीक है। फटाफट आगे बढ़ेंगे, फटाफट आगे बढ़ेंगे, स्पीड बढ़ाते हैं भाई साहब। आपसे क्या find the difference between total male employee who represent C, who represent C, ठीक है ना, and total female employee who represent B. तो बी में फीमेल और सी में मेल का आपको क्या निकालना है सर, डिफरेंस निकालना। अब जो भी बड़ा छोटा वो देख लेंगे अपन। तो सी का मेल कितना भैया, सी का मेल है 480, तो यहाँ पर 480 आ गया। और बी का फीमेल कितना है सर, बी का फीमेल, बी का फीमेल है सर आपके पास में 360, यहाँ पर कितना आ गया सर 360। तो 360 और इसका डिफरेंस कितना हो जाएगा सर, 120 हो जाएगा। तो ये 120 आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, 120 आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो सिंपल था, है ना। फटाफट आगे बढ़ते हैं, फटाफट आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं sir, find average number of female in B and C. तो बी एंड सी में फीमेल कितनी है, बी और सी में फीमेल कितनी है, 360 और 600, है ना, 360 और 600। आपको इसका क्या बताना है सर, एवरेज बताना है, यानी कि 960 अपॉन टू, यानी कि क्या बताना है सर, 480 बताना है, ठीक है। तो आंसर कितना आएगा सर, 480, ठीक है ना। आ, यहाँ क्या बोला था, find the difference between total male employee who represent C, total male employee who represent C, यानी कि 480 and total female employee who represent B, Female employee who represent B, यानी कि 360। इसका डिफरेंस बताना था ना अपने को, 120, ठीक है, सही है। तो यहाँ पर आपका आंसर आ गया, ठीक है, यहाँ पर आपका आंसर आ गया, कोई दिक्कत इसमें, कोई परेशानी इसमें नहीं। तो हमें यहाँ पर क्या बताना था कि बी और सी में जो फीमेल एम्प्लॉई है उनका एवरेज कितना है, जो कि हमारे पास कितना है भैया, 480 है, ठीक है। चलिए, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज के सेशन में आपको जो कुछ भी पढ़ाया गया, बताया गया, समझाया गया, वो आपको समझ में आया होगा, आपको अप्रोच समझ में आई होगी किस तरह से सवालों को अप्रोच करना चाहिए, है ना। और, और मेन चीज़ जो है वो ये है कि आपको अगर पेपर में कोई ऐसा सवाल दिखाई देता है जो आपको परेशान कर रहा है, आपको लग रहा है कि यार ये चैप्टर तो मैं बहुत अच्छे से पढ़ के आया था, जैसे कभी कभार होता है कि मैंने टाइम एंड वर्क बहुत अच्छे से पढ़ा है और मेरा टाइम एंड वर्क बहुत स्ट्रांग है, बट पेपर में कोई ऐसा सवाल आ गया टाइम एंड वर्क का जो मुझसे नहीं बन रहा या मुझे डाउट आ रहा है, तो हम अब उसको ईगो पे ले लेते हैं कि नहीं अब तो मैं इसको कर, कर के ही आगे बढ़ूंगा। उस चक्कर में आप अपना लॉस करवाते हो। तो आपको पेपर में बहुत ही कूल और काम रहना है, है ना, बहुत शांत मन से आपको पेपर देना है। आपको कोशिश ये करनी है कि जितना भी बुरी कंडीशन हो उस समय आपकी, अगर पेपर आपको लग रहा है टफ है तो उसमें आप कैसे अपना बेहतर दे सकते हो, क्योंकि अगर पेपर टफ होगा तो वो काफ़ी लोगों के लिए टफ होगा, ठीक है ना, बट उसमें भी कुछ लोग जो होंगे वो आगे निकल सकते हैं, है ना, उस साल उस साल सिलेक्शन ले सकते हैं। तो आपको बस ये सोचना है कि इस कंडीशन में भी मैं कितना अच्छा और कितना बेहतर परफॉर्म कर सकता हूँ, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि ये कि मैं हार मान जाऊँ और ये सोचूं कि अब अगले साल देखेंगे या, या मेरा तो कुछ हो नहीं सकता। तो पेपर के दौरान ये सारी फीलिंग्स आती हैं, तो प्लीज़ इनसे बचिएगा। और हमारी कोशिश यही है कि हम आपको अभी रोज़ाना अभी आएंगे तो कुछ और पेपर आपसे डिस्कस करेंगे, तो आपका जो डर है पेपर को लेकर कि एक्चुअली में पेपर में क्वेश्चन तो ये ऐसे ही आते हैं और ये टफ नहीं है, कुछ एक आध सवाल ऊपर नीचे हो सकते हैं, बट जो पूरा पेपर है वो ऑलमोस्ट जो है वो ईजी ही होता है। अगर आपकी पढ़ाई अच्छी है, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है और आपकी स्पीड अच्छी है, आपकी कैलकुलेशन अच्छी है, तो वो आपको ईजी ही लगेंगे। तो इतने दिनों से अपन कोशिश यही कर रहे हैं कि आपकी स्पीड पे काम की जाए, आपके एक्यूरेसी पे काम किया जाए, है ना, अप्रोच पे काम किया जाए, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके, आ, आपको इस सेशन में मज़ा आया होगा। अगर मज़ा आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, आगे आपके लिए बहुत कुछ हम लाने वाले हैं। अपना ख्याल रखो, पढ़ते रहो। Thank you so much.